Awesome, so welcome to this video. So 2024 में as a stock market beginner अगर आपको Stock Market में कुछ काम करना है, ट्रेड करना है, पैसा बनाना है, ग्रो होना है, तो ये वीडियो आपके लिए है, जहां पर हम स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे, समझेंगे, जानेंगे कि किस तरीके से कॉमन मैन, एक आम आदमी, एक रिटेल trader सिर्फ दिन के 15 मिनट दे करके Stock Market में पैसा बना सकता है। सो अगर आपको उसमें इंटरेस्ट है then this video is for you. So let's start. Awesome, तो आगे जाने से पहले मैं आपको सबसे पहले इंडेक्स बता देता हूं कि आज का वीडियो किस तरीके से हम लेने वाले हैं, जाने वाले हैं। सो सबसे पहले हम सीखेंगे why India and why stock market, क्यों इंडियन Stock Market में पोटेंशियल है अभी भी मल्टीफोल्ड ग्रो होने का। उसके बाद में we will see a trading plan. As a beginner एक ट्रेडिंग के लिए प्लान होना चाहिए, स्ट्रक्चर होना चाहिए। जिस तरीके से एक बेसिक सी आलू की सब्जी भी बनानी है तो एक स्ट्रक्चर्ड एंड एक प्लान होता है कि उसके लिए क्या-क्या चीज़ें या इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी। आलू, तेल, जीरा, नमक एंड शायद और कुछ चीज़ें। उसी तरीके से ट्रेडिंग प्लान हम सीखेंगे, जानेंगे। उसके बाद में what kind of mindset small trader requires, क्या स्मॉल trader को ज़रूरत है, क्या माइंडसेट की ज़रूरत है, वो हम जानेंगे, सीखेंगे। उसके बाद में technical analysis for a beginner we will learn. Then we will learn a strategy जो आप 15 मिनट में ट्रेड कर सकते हो, दिन के आप 15 मिनट लगा करके Stock Market में ट्रेड कर सकते हो। And then two bonus learnings from my side for 2024। So let's start. So सबसे पहले हम समझते हैं why stock market and why India. सबसे पहला रीज़न, आज के टाइम पे एफडी रेट्स बहुत ही कम हो चुके हैं। शायद मेरे या हमारे डैड के जनरेशन पे 10% 12% मिल जाता था, पर आज के टाइम पे वो 5 6 7% वाली रेंज आ चुकी है जो हार्डली इन्फ्लेशन को बीट कर सकती है। So FD rates are really down. Apart from that दूसरे जो डेट इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं उनमें भी इंटरेस्ट रेट्स बहुत ही कम हो चुके हैं। पोस्ट ले लो या और डेट इंस्ट्रूमेंट्स जो है। So again stock market is the way. Apart from that stock market में ट्रेड करने का बहुत बड़ा रीज़न है अ वेल्थ क्रिएशन। अगर आप सिस्टमेटिकली ट्रेडिंग प्लान के साथ में, risk management प्लान के साथ में एंड सही psychology एंड माइंडसेट लेकर के ट्रेड करते हो तो एक बहुत बड़ी वेल्थ क्रिएशन की अपॉर्चुनिटी है जो दिन में बहुत ही कम समय लगा करके आप ट्रेड कर सकते हो। बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है कि पूरा दिन intraday में इस तरीके से बैठे रहना। You can create a big wealth out of a stock market but just giving very small amount of time.
उसके बाद में अगर मैं आपको कुछ एग्जाम्पल्स दिखाऊँ पिछले कुछ टाइम के में जो वेल्थ क्रिएशन हुई रहेंगी, वो कुछ ये स्टॉक्स है, जिस तरीके से पहला स्टॉक्स जस्ट सी ये कहाँ पे था और ये अभी कहाँ पर है। ये दूसरा स्टॉक सी दिस, ये ज़्यादा पुराना डेटा नहीं है, 2021, 22, 23। सेकंड स्टॉक सी दिस के क्या प्राइस है, अभी कहाँ पे है। तीसरा स्टॉक क्या प्राइस है, अभी कहाँ पे है। चौथा स्टॉक क्या प्राइस है, अभी कहाँ पे है। एंड सी ये लिस्ट में आपको चार नहीं 400 स्टॉक्स की लिस्ट दिखा सकता हूँ आज के टाइम पे, but point is wealth creation is still possible. हम कहानियाँ सोचते हैं या बताते हैं कि यू नो काश इन्फोसिस लिया होता, विप्रो लिया होता, आईटीसी लिया होता 1995 में, 4 में, 3 में, पर आज के टाइम पे भी वो अपॉर्चुनिटीज़ अवेलेबल है। हमें वो अपॉर्चुनिटीज़ लेने आनी चाहिए। एंड आज के वीडियो का मकसद यही है कि मैं आसान भाषा में आपको कुछ ट्रेडिंग बता सकूँ जो आप दिन के 15 मिनट निकाल के कर सको। उसके बाद में this can be traded with job and business both. चाहे आप जॉब करते हो चाहे बिजनेस करते हो, आप साथ में Stock Market कर सकते हो। देन उसके बाद में बहुत बड़ा point, you to beat inflation. आज शायद हमें जो गवर्नमेंट से डेटा मिलता है वो शायद चार परसेंट, पाँच परसेंट, छः परसेंट का डेटा मिलता है मैक्स साइड इन्फ्लेशन का। पर शायद अगर मैं और एक एंगल ऐड करूँ, डेफिनेटली पाँच छः परसेंट शायद कोई कमोडिटीज़ पे या कैपिटल गुड्स पे इन्फ्लेशन होता होगा, पर अगर आप रियलिटी वाले एंगल से देखोगे तो मुझे बताओ क्या आज से दस पाँच साल पहले या दस साल पहले ओला उबर थी? नहीं थी। We people travel in Ola Uber a lot. Then multiplex, theatres, malls, movies नहीं थे। या आज जो लाइफस्टाइल चेंजेस है, शायद फॉर एग्जांपल और एक एप्पल का आईफोन, सो क्या हम सबके पास आईफोन्स थे वो टाइम में? हम बड़े खुश थे दस पंद्रह बीस हज़ार का फ़ोन लेकर के, पर आज एप्पल शुरू ही अस्सी हज़ार से करता है। सो अगेन ये सारी चीज़ें इन्फ्लेशन में इंक्लूडिंग नहीं है। इन्फ्लेशन जो हमें डेटा मिलता है पाँच छः सात परसेंट वाला, वो शायद हमें गेहूँ चावल बेसिक चीज़ों का मिलता है, या मे बी जो हमारे रेगुलर एक्सपेंसेस है। पर ये जो एक्स्ट्रा नए खर्चे जो हम ऐड करते जा रहे हैं ज़िंदगी में, which is called as a lifestyle expense, वो बहुत ही ज़्यादा है ये पाँच छः सात परसेंट से। फॉर एग्जाम्पल आपका और मेरा दोनों का मिलकर के ग्रेजुएशन जो है वो डेढ़ लाख में हो चुका था। आज मेरे भाई की बेटी है, उसका जूनियर केजी का फीस डेढ़ लाख रुपया है।
which is crazy. So to beat inflation, stock market is one of the best instrument. Then उसके बाद में why India, India's youth. आज का जो यूथ है, जो एज ग्रुप है, शायद according to my data we have like 30 वाली बैंड में more than 60% people in India. I, I hope my data is right, uh, but कहने का मतलब इतना है that we have that youth power, and when we have youth, our mindset जो है वो बिजनेस माइंडसेट बनता जा रहा है, जो बहुत ही अच्छी चीज़ है। साथ चाहे वो शार्क टैंक के वजह से बने, चाहे, अ, जो संदीप माहेश्वरी ज-, या फिर विवेक बिंद्रा जैसे लोग, अ, बिजनेस को अच्छी तरीके से सिखा पा रहे हैं उसके वजह से बने, चाहे और किसी भी रीज़न के वजह से बने, but point is that that business mindset बनता जा रहा है। Startup community, billion dollar, billion dollar startups, uh, Physics Wallah, uh, Physics Wallah I recently saw a va-, valuation over a billion dollar, and these are the crazy numbers. So again, वो जो business mindset है वो बनते जा रहा है, which is awesome point, thumbs up for India. Then we have a stable government. चाहे हमें पसंद आए ना आए, चाहे अच्छे दिन आ रहे हैं नहीं आ रहे हैं, चाहे, uh, मेक इन इंडिया हो रहा है नहीं हो रहा है, जो भी है, but we have a stable government. So I'm not arguing over के गवर्नमेंट क्या काम कर रही है नहीं कर रही है, it's both views are right, but point is stable government है भाई, कहीं नहीं जाने वाले ये लोग। लाइक 2024 में तो देयर इज नो पॉसिबिलिटी कि और कोई आए। Even 2029 looks clean sweep, at least these two elections. So we have maybe more 10 year stable government. शायद 2029 में कुछ कंपटीशन हो सकता है, but let's see. But anyways, कहने का इतना सा मतलब है कि 5 साल तो फॉर श्योर ये लोग हैं, शायद 10 साल फॉर श्योर ये लोग हैं BJP. So again, a stable government is a good for, uh, economic growth और स्टॉक मार्केट ग्रोथ, एक पॉजिटिव पॉइंट है। उसके बाद में अ जीडीपी ग्रोथ, आज हमारी पर कैपिटल इनकम बढ़ते जा रही है। फॉर एग्जाम्पल, uh, एक ज़माने में जो 50,000 सैलरी थी, आज शायद वो 2 लाख सैलरी है। जो लोगों की, जो कॉमन लोगों की जो अर्निंग्स है वो बढ़ रही है। अगेन अगर मेक इन इंडिया हो रहा है, जो हमें दिख रहा है कि हो रहा है, सो ज़्यादा एम्प्लॉयमेंट हो रही है and things are going good. So GDP is increasing, जो सेवन ट्रिलियन डॉलर ये वो बातें होती रहती है, which is possible and they might achieve. And again it's a good positive sign for stock market. अगर ये होता है, जीडीपी ग्रोथ हो रहा है एंड होता है, then we will hit this 20,000 Nifty का मे बी 50,000 निफ्टी।
which is possible, which is possible. It's just a beginning. Remember, it's just a beginning. 20,000 Nifty is just a beginning. Then uh, small cap companies are growing. अगर आप स्मॉल कैप का 500 की लिस्ट लोगे एंड थोड़ा सा उस पर एनालिसिस करोगे, you will find lot of good companies. अगर आप मिड कैप लोगे एंड आप अगर नाम पढ़ोगे, again you will find lot of good companies. So जो स्मॉल कैप मिड कैप का जो ग्रोथ है वो काफ़ी अच्छा है अगर आप उनके नंबर्स पढ़ोगे। ऑब्वियसली सारी कंपनी का नहीं, but there are a good companies. So small cap अगर बढ़ता है, मिड कैप बढ़ता है, यही जाकर के आज लार्ज कैप या मल्टी बैगर स्टॉक्स बनेंगे। So there is opportunity in India. And then one big thing जो आज यूट्यूब पे एविडेंटली आप क्लियरली देख सकते हो, जो है every Indian want to grow. हर भारतीय ग्रो होना चाह रहा है। एंड आज के टाइम पे जो पॉडकास्ट इतने छाए हुए हैं यूट्यूब पर, उसका रीज़न यही है कि हम सबके पास कुछ ना कुछ सीख सिखाने के लिए है एंड कुछ ना कुछ सीखने के लिए है। Every Indian has something to teach and something to learn and we want to grow. And ये, ये व्यूज़ आपको दिख जाएंगे जो भी एजुकेशनल चैनल है उसमें, चाहे आप बियर बाइसेप्स ले लो, चाहे आप बिंद्रा जी का ले लो, चाहे आप संदीप का ले लो, आप हमारा चैनल ले लो, या और जो technical analysis के, अ, या फिर Stock Market के जो, अ, चैनल्स है उनके व्यूज़ देख लो। So India want to learn, Bharat देश को सीखना है, सिखाने वाला चाहिए। And these are the super big reasons जिनके वजह से I think so stock market में ट्रेड करना चाहिए एंड इंडिया के ही Stock Market में ट्रेड करना चाहिए। यस, सो अगर आप अभी तक वीडियो देख रहे हो तो मुझे कमेंट करके बताना that yes India is growing या इंडिया इज अमेजिंग या इंडिया इज ग्रोइंग। एंड आप मुझे बताना है 10 में से आपको कौन सा पॉइंट सबसे ज़्यादा अच्छा लगा, ये मैं कमेंट में पढ़ना चाहूँगा। फिर अगले सेक्शन की तरफ जाते हैं इस वीडियो के, which is create a trading plan. Awesome. Uh, so create a trading plan. 10 point में बात करेंगे। सबसे पहला पॉइंट, सेट रियलिस्टिक एक्सपेक्टेशंस। ये मैंने पहले भी कभी ना कभी मेरे यूट्यूब पे टच करा होगा हमने, दैट आपकी जो ट्रेडिंग एक्सपेक्टेशंस होती है वो थोड़ी सी रियलिस्टिक होनी चाहिए। बहुत बार लोग आते हैं 10 गुना, 20 गुना, 30 गुना पैसे करने, which I find bit, uh, unrealistic expectations. Expectations जो हमारी मार्केट्स है वो रोज़ का 5% गारंटेड बनाना है, गलत एक्सपेक्टेशंस। फिक्स मंथली इनकम होना चाहिए, गलत एक्सपेक्टेशन। 25,000 लगा के बस महीने के 5,000 बन जाए, गलत एक्सपेक्टेशंस।
हमें स्टॉक पिक करना है and buy and hold for ever, गलत एक्सपेक्टेशंस। हम किसी की टिप ले करके बड़े अमीर हो जाएंगे, गलत एक्सपेक्टेशंस। हम टेलीग्राम से ट्रेड करेंगे लोगों के ग्रुप में जा जा कर करके, टेलीग्राम बेसिकली गलत एक्सपेक्टेशन। हम दोस्त को पूछ करके पैसे बना लेंगे, गलत एक्सपेक्टेशन। हम और किसी की स्ट्रैटेजी, हम लाइक यूट्यूब पे हर स्ट्रैटेजी देखेंगे एंड फिर हर स्ट्रैटेजी फॉलो करेंगे, फॉलोइंग ऑल स्ट्रैटेजी, गलत एक्सपेक्टेशन। हम ये गलत एक्सपेक्टेशंस ले करके चल रहे हैं, वो बड़ा प्रॉब्लम है हमारा। So number one thing I want you to kill these expectations जो मैंने यहाँ पर लिखी है आपके लिए। इन्हें समझो, इन्हें एक्सेप्ट करो और इन्हें किल करो। देन उसके बाद में चूज योर राइट मार्केट। और ये सारी चीज़ आपको एक एक्सेल शीट बनानी है एंड उस पर आपको एक बनाते जाना है खुद से। चूज़ योर राइट मार्केट, इसका मतलब है कि आप क्या ट्रेड करना चाहते हो। सबसे पहला आपको फिल्टर करना है whether you want to do equity और ऑप्शंस और कमोडिटी और मे बी करेंसी। चलो आप कहते हो कि ठीक है मैं इक्विटी ट्रेड करूंगा एज अ बिगनर, ठीक है। इक्विटी ट्रेड करने के बाद में अगला क्वेश्चन आता है choose your time frame. Intraday करना है, स्विंग करना है। अच्छा स्विंग करना है तो डेली या वीकली। वीकली में पोजिशनल हो जाएगा बट हाँ मे बी डेली या वीकली यू कैन चूज कि क्या करना है। देन अगर intraday करना है देन intraday में एक मिनट, दो मिनट, तीन मिनट, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट, साठ मिनट क्या करना है। Again you have to figure it out. So ये आपको पहले ढूंढना पड़ेगा, मेहनत है। I always promote a idea of twenty one trial trades. अगर मैं ये जैकेट लेने मॉल में जाऊंगा तो पहले ट्रायल करूंगा, बाहर आऊंगा, दोस्त को बताऊंगा, पूछूंगा भाई अच्छा दिख रहा है नहीं दिख रहा है, फिर मैं खरीदूंगा। इसी तरीके से शायद कोई अगर आप स्ट्रैटेजी ट्रेड कर रहे हो तो पहले उसे टेस्ट तो करो खुद पर। You need to test the strategy, does that works on you और not, and if it works awesome, if it does not works you need to change the strategy. Then risk management, जो मैं अभी कह रहा था, it's a part of a risk management only, but आपको अपने ट्रेडिंग प्लान में फाइनलाइज करना पड़ेगा कि मैं पर ट्रेड कितने रुपए का रिस्क लूंगा। So choose your market and choose your time frame. यहाँ पे मैं लिख देता हूँ चूज योर टाइम फ्रेम आपके लिए, एंड देन यहाँ पे twenty one trial trades and fix your per trade risk. या सो ये आपको एक्सेल भरना है। ये एक्सेल में आपको चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जहां से आप एक प्रिंट आउट निकाल के भर सकते हो, आप डाउनलोड करके भर सकते हो। या देन बहुत बड़ा पॉइंट, स्टार्ट स्मॉल। अगर आप नए trader हो, बिगिनर trader हो, सो स्टार्ट स्मॉल। अगेन यहाँ पे आपको लिखना है कि आप कितने रुपए से स्टार्ट करोगे, what is your capital size. So you need to start small so that जो भी गलतियां हैं वो छोटे में हो जाए। सी, बड़ा पोर्टफोलियो करके गलती करोगे तो बड़ा गिरोगे, अगर बड़ी बिल्डिंग से गिरेंगे तो बड़ा गिरेंगे, लगेगा। बट let's say चलते चलते गिर गए यार, क्या फ़र्क पड़ता है। अगर एक दो फीट की फुटपाथ है और उस पर से गिर गए, क्या फ़र्क पड़ता है। सो, अगर गिरना है तो छोटे फुटपाथ से गिर जाओ एंड सीख लो कि क्या नहीं करना है, आंख खोल के चलना है। Just for an example. But यही अगर चालीस माले की बिल्डिंग से गिरोगे और फिर सीखोगे आंख खोल के चलना है तो शायद लेट हो जाएगा। एंड ये मैं नेगेटिव थिंकिंग नहीं कर रहा हूँ, ये मैं रियलिस्टिक थिंकिंग कर रहा हूँ। See, I am a Gujarati businessman and somehow ये एक बेसिक सी चीज़ है जो शायद हम एज ए इंडियन मिस करते हैं, क्योंकि हम बड़े एम्बिशन है कि हमें बड़ा करना है, बड़ा सोचना है, बड़ा गोल है, बड़ा पैसा बनाना है, we want to make a big money. उसके चक्कर में हम ये भूल जाते हैं कि as a beginner we need to start small. So यहाँ पे लिख देना कि कितने कैपिटल से आप शुरुआत करेंगे। इसके बाद में risk to reward ratio. See, understand risk to reward ratio का मतलब क्या होता है, बहुत ही सिंपल है। अगर आप एक रुपये का रिस्क ले रहे हो तो कितने रुपए का प्रॉफिट लोगे। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं चार्ट यहाँ पे दिखाऊँ, सो अगर आप let's say you buy above the high, stop loss below the low, and ये इसका जो आपका स्टॉप लॉस है वो पाँच रुपये का है, या दिस ये आप फाइनल करते हो एज पर स्ट्रैटेजी जो हम आज के वीडियो में सीखने वाले हैं। You buy above the high, stop loss below the low, ये स्ट्रैटेजी पे डिपेंड करता है आप कौन सा फॉलो करते हो। सो लेट्स आपने यहाँ पे बाय किया, यहाँ पे स्टॉप लॉस रखा, सो ये इसका जो हाइट है वो पाँच रुपया है, तो आपका जो टारगेट है वो टेन एंड अबव होना चाहिए। सो लेट्स आपका स्टॉक अगर पाँच सौ रुपये का है, आपने पाँच का स्टॉप लॉस रखा, तो आपका जो टारगेट है वो पाँच सौ दस मिनिमम होना चाहिए। एंड then may be पाँच सौ दस का पाँच सौ बीस, पच्चीस, तीस इज गुड टारगेट्स। इसको कहते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो। दूसरा एग्जाम्पल दिखाता हूँ, ये देखो, ये यहाँ पे सिंपल ब्रेकआउट है, तो बिग ग्रीन कैंडल। सो आपने buy above high, stop loss below the low, ये जो स्टॉप लॉस आपका बारह रुपये का है, सौ रुपये का स्टॉक है, बारह रुपये का स्टॉप लॉस मतलब एटी एट का आपका स्टॉप लॉस हो गया। सो अब आपका इसका जो टारगेट है वो बारह इंटू दो विच इज चौबीस, तो एक सौ चौबीस आपका मिनिमम टारगेट होना चाहिए। इसको बोलते हैं रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो। जब आप गवाते हो तब आप कम गमा गवाओ, जब आप बनाते हो तब आप बड़ा बनाओ, and that's the whole goal. जब फिर से बोल रहा हूँ, ध्यान से सुनना, जब आप गवाते हो तो छोटा पैसे गवाओ, जब आप बनाते हो तो बड़े पैसे बनाओ। That's a risk to reward ratio. And as a beginner ये बहुत ही ज़रूरी है इस प्रिंसिपल को समझना एंड फॉलो करना।
Then so basically आपको पेपर में लिखना है कि आपका risk to reward ratio minimum one is to two होगा। मतलब आप एक रुपये का रिस्क लोगे तो मिनिमम दो रुपया प्रॉफिट तो बुक करने जाओगे ही। अगर आप बारह रुपया रिस्क लोगे तो मिनिमम चौबीस रुपया तो आप प्रॉफिट बुक करोगे। इसको बोलते हैं risk to reward ratio which is one is to two. या then monitor and adapt. What is monitor and what is adapt? ये मैं आपको चार्ट पे जाके दिखाता हूँ, then it will be better, I would be able to justify the point. So ये क्लासिक पुराना एग्जाम्पल है, but still my one of the favourite example to show to people. हमारे एक बहुत पुराने मित्र थे, दोस्त थे, जो जिनके पास लूपिन होल्डिंग में था, जिन्होंने लूपिन में बड़ा पैसा बनाया। He made good big money in Lupin in this bull run. तो यहाँ पे आप अगर लूपिन को देखोगे, so from maybe this bottom and this breakout, मोटा मोटी Lupin went from hundred rupee to two thousand one hundred rupee. So सौ रुपये वाला इक्कीस सौ रुपया। Just imagine the amount of wealth creation this stock made. So अगर आपको एक लाख रुपए से बताऊँ, सौ का दस गुना मतलब एक लाख का दस लाख एंड फिर डबल बीस लाख। सो एक लाख रुपए का बीस लाख रुपया हो गया, दस लाख रुपए का बेसिकली दो करोड़ रुपया हो गया। Now it sounds better. दस लाख रुपया किसी ने इन्वेस्ट करा होता लूपिन में यहाँ पे सौ रुपये पे, तो ये यहाँ पे दो करोड़ रुपया हो चुका है। This sort of a wealth creation. उसके बाद में स्टॉक नीचे आता है। जो मैं बोल रहा हूँ ना मॉनिटर एंड अडेप्ट, इसी को कहते हैं। दैट पूरे के पूरे बुल रन में कहीं भी स्टॉक में ये फॉलिंग मूविंग एवरेज नहीं हुआ है। मूविंग एवरेज भी हटा देते, कॉमन सेंस यूज करते हैं हम। ये बॉटम देखो, चलो यहाँ तो पोजीशन निकलना निकालनी बनती थी। जब मार्केट ये साइडवेज में आ चुका है एंड जब यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ है ये लेवल्स पर, यहाँ पर, यस, जब आपको क्लियर दिख रहा है कि यहाँ पे था अप्रैल 2015 और यहाँ पे है अप्रैल 2017, दो साल के बाद, दो साल से स्टॉक पहले एक साइडवेज में गया, डबल टॉप वहाँ पे बना, फिर नीचे आया, फिर ब्रेकडाउन हो गया, ठीक है, अभी भी होप है कि ये फॉल्स ब्रेकडाउन है ये वो, फिर ऊपर आया, साइडवेज बना, फिर नीचे ब्रेक हो गया, ठीक है चलो ये भी साइडवेज हो गया, एटलीस्ट ये तो कंफर्म सिग्नल है यहाँ पे, बट नहीं, ईगो कहो, होप कहो, लालच कहो, डर कहो, जो नाम देना है दे दो, पर निकाल नहीं पाए स्टॉक। ऑब्वियसली हमसे पूछा, बात हुआ, सब हमने सिस्टम्स दिखाए, जूम पे मिले, पर नहीं सुनना है भाई को। And that from 1300 stock dipped to this level of 500। आज हो गए इस बात को 2015 का 2023 एंड होने आया, विच इज़ मोटा मोटी 8 साल, 9 साल हो जाएंगे अप्रैल में, 8 साल भी नहीं, 9 साल ऑलमोस्ट, 8.5 साल, कुछ पैसा नहीं बना। So just imagine the loss it occurred. चलो एक तो वो वहाँ पे एग्जिट नहीं बना, 10 लाख का 2 करोड़ मैं सोचता भी नहीं हूँ कि बनेगा, चलो 10 लाख का 1 करोड़ तो बनता, यहाँ पे भी निकलता तो, तो भी चलता, बट वो 1 करोड़ रुपए दूसरे स्टॉक में अगर ये 10 साल इन्वेस्ट होते तो शायद उस 1 करोड़ का 5 करोड़ तो बनता, चलो 20 करोड़ नहीं बनता, 1 करोड़ का 5 करोड़ तो बनता, बट नहीं पड़ा है। So this is called monitor and adapt. Stock जो आपके पास होल्ड में है, पोजीशन में है, उन स्टॉक्स को मॉनिटर करना है एंड अडेप्ट करना है as per the situation and condition and the trend. Otherwise it won't work, otherwise it won't work. So जब भी आप ट्रेड करो, मॉनिटर एंड अडेप्ट। ये गलती आप मत करना जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। फिर उसके बाद में maintain journal. What is journal? Journal is a document जहाँ पे आप अपने हर ट्रेड को डॉक्यूमेंट करते हो। एक ऐसी एक्सेल शीट जहाँ पे आप सारी चीज़ें लिखते हो एंड चार्ट्स को ऐड करते हो। आपका हर ट्रेड का इमोशंस, हर ट्रेड का entry price, exit price, stop loss price, profit loss and chart because of you purchase that stock, वो उसमें एडेड है। एज अ बिगिनर अगर ये आप आदत अडेप्ट कर लोगे तो ये आपको काम आएगा, मदद करेगा, हेल्प करेगा to grow in your trading journey. इसके बिना let's say just don't trade. आज like more than seventy people, 70,000 people have learn from us, 70,000 से ज़्यादा लोग हमसे सीखे हैं। एंड जो बेसिकली हम साल में हमारा मेगा इवेंट करते हैं यू एफ डब्ल्यू पी या ऑप्शन ट्रेडिंग का महाकुंभ, अ, जहाँ पे पूरे दुनिया से like more than 60 countries people have attended this two events, में भी हर शहर से इंडिया के इसमें लोग आके बैठे हैं। एंड वहाँ पे हम लोग जो एक आइडिया शेयर करते हैं या जो सिखाते हैं उसमें से this is one of the main habit. And हमने इन 70,000 लोग में कोई अगर एक पैटर्न देखी होगी तो ये देखी होगी कि जो लोग ये जर्नल्स को मेंटेन करते हैं, डॉक्यूमेंट करते हैं, वो लोग उन जर्नल को जा कर के रिव्यू कर सकते हैं, they can review their journal. लेकिन जो लोग जर्नल ही नहीं बनाते वो लोग रिव्यू कैसे करेंगे? एंड जब आप रिव्यू करते हो तब आप बेहतर trader बन सकते हो कल के मुकाबले। See, your competition is not from those people जो आज दो करोड़ पाँच करोड़ दस करोड़ बना रहे। आपका कंपटीशन है जो आप कल थे, उससे बेहतर trader बनना है, उससे बेहतर इंसान बनना है एंड रिव्यू करना है अपनी जर्नल को। So review your journal. Excel sheet पे मैं चाहूँगा कि आप अपने जर्नल का एक्सेल का लिंक एक डाल दो यहाँ पे, ताकि आप सीधा ओपन कर सको। एंड सेकंड, रिव्यू कब करोगे, which date of the month you will review your trading journal, वो आप यहाँ पे लिख देना। Then very important that you have to maintain your mistakes journal. Mistakes journal का मतलब होता है कि जो जो मैं गलतियां कर रहा हूँ वो वो एक जर्नल में लिखता हूँ, चाहे वो एक्सेल शीट हो चाहे वो एक नोटबुक हो, बट होना ज़रूरी है। So maintain some sort of a mistake journal ताकि आप खुद की गलती रिपीट ना करो। सी, गलती करने में प्रॉब्लम नहीं है, रिपीट करने में प्रॉब्लम है। एंड आप trading करोगे तो गलती तो करोगे। So mistake journal. Then follow Pareto principle. सब ट्रेड नहीं करे जाते, बेस्ट ट्रेड करे जाते हैं। फिर से बोल रहा हूँ, सब ट्रेड नहीं करे जाते, बेस्ट ट्रेड करे जाते हैं। जिस तरीके से हम होटल में खाना खाने जाते हैं तो मेन्यू में जितनी चीज़ें होती हैं हम सब नहीं खाते। हम बहुत बार नए शहर में नई जगह पे वेटर से पूछते हैं कि बेस्ट क्या है यहाँ का, एंड अपन बोलते दे दे, maybe we will order one dish और टू डिश और थ्री डिश, जो बेस्ट होती है वो हम खाते हैं। उसी तरीके से मार्केट में सब ट्रेड नहीं करे जाते, बेस्ट ट्रेड्स ट्रेड करे जाते हैं। अगेन आपको एक्सेल में क्या लिखना है परेटो प्रिंसिपल में, that how I will find my best trade. चाहे आप आज नहीं लिख पाओगे तो कुछ दिनों बाद लिखोगे, but write it down, best trade strategy, कौन सी स्ट्रैटेजी से मैं बेस्ट ट्रेड ढूंढूंगा। Then emotional control, how you will manage your emotions, किस तरीके से हम इस इमोशंस को मैनेज करेंगे वो मैं चाहूँगा कि आप एक्सेल पे यहाँ पे लिखो what are your emotional management strategy. That's, that's the basically I can say X factor trading plan. अब बात आती है एक्चुअल trading की। सो एक्चुअल trading में बहुत सिंपल है, आप इस एक्सेल में क्या-क्या लिख सकते हो। स्टॉक सिलेक्शन कैसे करोगे, एंट्री कैसे करोगे, स्टॉप लॉस कैसे लगाओगे, क्वांटिटी कैसे गिनोगे, टारगेट कहाँ पे रखोगे, then re entry कैसे करोगे, देन पिरामिडिंग कैसे करोगे, ट्रेलिंग स्टॉप लॉस कैसे करोगे। इतनी चीज़ें आनी चाहिए आपके ट्रेडिंग प्लान के अंदर। पहली वो जो दस मैंने आपको एक्स फैक्टर वाली चीज़ें कही वो, एंड बाद में ये बेसिक स्ट्रैटेजी वाली चीज़ें कि कहाँ पे क्या करना है। अगर आपने ये इतना बना लिया then you are set for your trading. मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि करोड़ों बन जाएंगे क्योंकि mistake journal will come into the play, but हाँ इतना हो गया, then you are ready to go, you are ready to go into the market.
Yes, then next point comes, what kind of mindset small trader requires. ये पॉइंट मैं चाहूँगा कि हमने हमारे चैनल पे बहुत कवर किया है अलग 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 वीडियोस में, तो मैं फिर से वही का वही रिक्रिएट करूँ, उससे अच्छा मैं आपको best of the mindset for a small trader के क्लिप्स दिखाऊँ। I just add here only few clips from my old videos. अगर आपने देखा हो तो थोड़ा सा स्किप कर देना, but it would be a my guarantee worth it for you. तो चलो कुछ प्ले करते हैं एंड कुछ देर के लिए द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग, अब छोटे trader का माइंडसेट क्या होना चाहिए भाई, माइंडसेट, क्योंकि यहीं से सब कुछ बनता है। किसी ने सही कहा है, thought becomes thing. So mindset क्या होना चाहिए of a small trader, let's learn from our old videos. सबसे पहले आज हम शुरुआत करते हैं mindset of a small trader, mindset of a common man जो होना चाहिए शुरुआत में जब वो शुरू करता है ट्रेडिंग। सबसे पहले है Rome is not a built in a day. हमेशा जब शुरुआत करो वो टाइम पे दिमाग में ये क्लियर होना चाहिए कि रोम एक दिन में नहीं बनता है। सो, जब आप शुरू करो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखना कि जल्दी कुछ भी नहीं होने वाला है। It's not gonna happen in a flash of days कि यार हर्षद मेहता जैसी ज़िंदगी हो गई अगले कुछ आने वाले दिनों में। इवन हर्षद मेहता की ज़िंदगी भी दिनों में नहीं हुई थी, it took few years. So सबसे पहले जब आप मार्केट में आओगे आपको पहला जो समझना पड़ेगा वो कोई एनालिसिस होगा, या तो technical analysis या तो फंडामेंटल एनालिसिस या तो क्वांट समझना होगा। उसका अगला कदम होगा कि आपको ट्रेडिंग समझनी होगी या इन्वेस्टिंग समझनी होगी। छोटा अकाउंट है तो ट्रेडिंग सही रास्ता होता है, ट्रेडिंग समझनी होगी। आ, उसके बाद में जो अगला कदम होगा वो होगा आप risk management समझोगे, फटके खाओगे, गलतियाँ करोगे, आप मुझ जैसे लोगों से सीखोगे, उसके बावजूद भी गलती करोगे। सो ये चीज़ आप करने वाले हो and then you will learn. Time लगने वाला है। अगर आप आए हो मार्केट में कि छः महीने में मैं कुछ, लेट्स यूज़ मुंबई का भाषा प्योर, के छः महीने में कुछ उखाड़ लूँगा मैं, कुछ नहीं होगा छः महीने में। बहुत सारे मेरे रिश्तेदार मेरे पास आते हैं, कहते हैं कि Siddharth कुछ ऐसा बता कि हम लोग है ना पच्चीस हज़ार लगा के हर महीने के दो तीन हज़ार कमा पाए, मज़ा आ जाएगा। मतलब पच्चीस हज़ार का दो तीन हज़ार, ढाई हज़ार पकड़ते हैं, पच्चीस हज़ार का ढाई हज़ार कितना परसेंट होता है? दस परसेंट होता है। It's ten percent. Ten percent a month is hundred percent a year. Is it possible? It is possible, but can first day पे आपको कोई चमत्कारी छड़ी मिल जाएगी? It's not gonna happen, it's not gonna happen. का बहुत प्रैक्टिस लगेगा, बहुत पेशेंस लगेगा, बहुत मेहनत लगेगा।
यस, उसके बाद में जो दूसरा पॉइंट है, Rome was not built in a day में, दैट इज मास्टरी। आपकी डे वन से फोकस जो होना चाहिए वो मास्टरी पे होना चाहिए। सी, ये वीडियो पांच पार्ट में होने वाला है। ये पहला पार्ट है माइंडसेट। माइंडसेट के अंदर पहला पॉइंट है Rome is, Rome is not built in a day. उसके अंदर ये दूसरा पॉइंट है मास्टरी। आज मैं अपनी ज़िंदगी का इतना समय निकाल करके ये वीडियो बना रहा हूँ, तो मैं चाहूँगा कि आप नोटबुक, पेन और पेपर से लिखो, नोट्स बनाओ। बिकॉज सी, आज ये दो तीन घंटे के वेबिनार सेमिनार के लिए आप हज़ारों रुपए दे दोगे मार्केट में, बट शायद इस तरीके का इतना डीप में और कोई ना सिखा पाए। या so there are good people जो सिखा रहे, काम कर रहे हैं, बट इतना डीप में फ्री सिखाने के लिए यूट्यूब पे क्वेश्चन मार्क के कौन करेगा? या सो मैं चाहूँगा कि आप लिखो। दूसरा पॉइंट जो मैं बोल रहा था वो है मास्टरी। डे वन से फोकस होना चाहिए कि मैं मास्टरी करूँ, मैं किस तरीके से वो मूविंग एवरेज पे या आरएसआई पे या बोलिंजर बैंड पे एक पकड़ बनाऊँ और उस पकड़ के वजह से मेरा पैसा बने, ना ही क्या वो टेलीग्राम के ग्रुप के वजह से। किस तरीके से मैं एक्सपर्ट एंड एक्सेलेंट हो जाऊँ मेरे उस एक टूल में या इंडिकेटर में, बहुत बड़ी बात है। चाहे प्राइस एक्शन फॉलो करते हो, मूविंग एवरेज फॉलो करते हो, जो फॉलो करते हो, बट वो एक चीज़ ऐसी आपको क्या बैठे जिसके आप मास्टरी, जिस पे आप मास्टरी करो। तो ये फोकस बहुत क्लियर होना चाहिए कि यार मास्टरी करना है। यस, आप ना, आप अगर मुझे पहले से जानते हो तो शायद आप मुझे 44 मूविंग एवरेज के वजह से जानते रहोगे। एक करोड़ से ज़्यादा व्यू है इस सिंगल स्ट्रैटेजी पे। या सो एंड इस वीडियो के दौरान, मतलब पांचों पार्ट के दौरान मैं आपको काफ़ी सारी रिकमेंडेशंस भी देने वाला हूँ अलग अलग वीडियोस की चैनल पे। सो मैं एक आपके लिए डिस्क्रिप्शन में एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, या तो मैं आई बटन में वो प्लेलिस्ट दे दूंगा, ताकि आप वो सारे वीडियोस देख पाओ जो मैं पूरे वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि ये देखो, वो देखो, ये देखो, वो देखो करके। यस, सो मास्टरी पे आता हूँ मैं। आ, मैंने एक वीडियो बनाई थी forty four M A mastery, one of my favourite video on the channel. आप कोई भी चीज़ करते हो उतनी अच्छी कर दो कि आपसे अच्छा कोई हो ही ना उसमें। कोई जो आप ट्रेड करते हो उसके अंदर इमोशंस मैनेज करने का बहुत बड़ा रोल आता है, तो उस इमोशंस मैनेजमेंट में इतने अच्छे हो जाओ कि you consider yourself I am at those top, you know, दस बीस पचास लोग होंगे पूरी दुनिया में, उनके जितना मेरा स्ट्रॉन्ग माइंडसेट है, psychology है। अगर आप सिस्टम फॉलो करते हो तो उतनी डिसिप्लिन से करो कि आपको कि यार I am into those top ten और top fifty people in the world जो उतने डिसिप्लिन के साथ पिन टू पिन सिस्टम को फॉलो करते हैं।
बहुत बड़ी बात है ये, बहुत कम लोग कर पाते हैं, मास्टरी। एंड तीसरी बात है daily 100 chart. If you are beginner, अगर आप नए हो, आपको हर रोज़ 100 चार्ट की प्रैक्टिस करनी है, 100 chart every single day and it's non negotiable. आपको हर रोज़ एक सॉफ्टवेयर ओपन करना है और उस सॉफ्टवेयर पे टक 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 करके 100 चार्ट देखने हैं। आपको सीखना है कि मार्केट में क्या चल रहा है। लेट्स से आप यूज़ करते हो 44 मूविंग एवरेज, तो उस पर 100 चार्ट रोज़ के देखने कि क्या चल रहा है, किस तरीके से डेवलपमेंट हो रहा है चार्ट में। एक तरीका है ये। दूसरा तरीका होता है कि आप निफ्टी के चार्ट पे जाओ 1994 5 6 में, जहाँ से भी आपको प्रॉपर चार्ट आपके सॉफ्टवेयर में मिलता है, तो 95 96 में आप गए एंड वहाँ से लेकर के सारे 44 सपोर्ट को आपने मार्क करा, मार्क करा, मार्क करा, फिर चार्ट को आगे करा, फिर आपने मार्क करा, मार्क करा, फिर आपने चार्ट को, अ, अ, चार्ट को आगे करा, फिर आपने मार्क करा, मार्क करा, मार्क करा। इस तरीके से आप 100 ट्रेड को मार्क करो सो दैट आप वो लेवल पे पहुंच पाओ where you are at your best. दूसरा चीज़ जो मैं चाहूँगा कि आप माइंडसेट में दिलो जां और आत्मा में घुसा करके रखो, which is find what suits you. इस पॉइंट को मैं जितना बोलूँगा मैं उतना कम है। You need to figure it out कि आपको क्या करना है, you need to figure it out कि मुझे क्या करना है। मतलब आपको खुद को, अगर मुझे ट्रेड करना है Stock Market में, पैसा बनाना है मुझे अगर Stock Market में, तो मुझे वो ढूंढना पड़ेगा जिससे मैं पैसे बना सकता हूँ। See, every strategy works, everything works. आज इतना कंटेंट अवेलेबल है यूट्यूब पे, technical analysis में इतनी चीज़ें अवेलेबल है जिसकी कोई हद नहीं है। Maybe we are the, uh, we are the one, हमारे चैनल पे सबसे आपको डीपेस्ट लेवल पे technical analysis मिलेगा, not just superficial chart and पैसा देख लो मेरा और स्ट्रैटेजी सीख लेते रहो रोज नया नया, ये नहीं मिलेगा आपको। technical analysis की इतनी डेप्थ एंड गहराइयाँ मिलेंगी जिसकी कोई हद नहीं है। या सो उसके लिए मैं आपको ये दो वीडियो रिकमेंड करता हूँ, technical analysis, uh, डीप डाइव, मतलब मेरे को तो याद नहीं है नाम क्या है, but there is two technical analysis पे डीप डाइव वीडियो जो मैं चाहूँगा कि आप देखो। uh, एंड और आप technical analysis के अंदर जाओ अगर आप technical analysis से पैसे बनाते हो तो। Yes, so you need to find what suits you. See, technical analysis में सब चलता है, मूविंग एवरेज भी चलता है, आर एस आई भी चलता है, स्टोकास्टिक भी चलता है, मैकडी भी चलता है, फिबोनाची भी चलता है, ट्रेंड लाइन भी चलता है, सपोर्ट रेजिस्टेंस भी चलता है, लेकिन आप सब कैसे करोगे? प्राइस एक्शन भी चलता है, सब, everything works, everything works. The question is कि मुझे क्या करना है, द क्वेश्चन इज मैं क्या करना चाहता हूँ, the question is what I want to do, the question is के मुझे क्या चलाने आता है। सी, आपके पास दो तीन कार है, बट वो दो तीन कार में कोई एक जमती है कि यार ये मेरे को कहीं पे जाना है तो मैं लेके जाऊँगा, या दो तीन बाइक अगर है तो then we choose that particular bike, चाहे वो पुरानी भी क्यों ना हो। इसी तरीके से क्लोथ्स, कपड़े भी ऐसे होते हैं कि काफ़ी सारे नए कपड़े हैं बट हम हमारी वो पुरानी शर्ट पहन के घूमते रहते हैं। मेक सेंस? आप समझ पा रहे हो ना मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ? सो, इसी तरीके से technical analysis में आपको ढूंढना पड़ता है that what suits you, because the most important thing is strategy is ten percent, psychology and risk management is ninety percent. इस पे मैं जितना बोलूँ उतना कम होगा। That, uh, strategy is very simple. See, आज के, मुझे बताओ आज के ज़माने में स्ट्रैटेजी ढूंढना कितना इजी है। अब गूगल पे सर्च करोगे technical analysis स्ट्रैटेजी, लाखों मिल जाएंगी, हज़ारों भी नहीं लाखों, हज़ारों तो यूट्यूब पे वीडियो मिल जाएंगे। Then still what is missing, what मतलब उस पजल का क्या पार्ट मिसिंग है, उस इक्वेशन का, कैलकुलेशन का क्या पार्ट मिसिंग है। लेट्स से हंड्रेड रुपी, मतलब एक मैथमेटिकल एग्जांपल देता हूं मैं, hundred is a final profit, मतलब आपको कोई सम है हंड्रेड लेके आना है, so let's say ninety plus five plus dash equals to hundred. So just imagine अगर वो नाइन्टी अगर स्ट्रैटेजी होता तो पैसे बन जाते, अगर वो पाँच होता आपको पता होता तो पैसा बन जाता। ये जो मिसिंग है ना, जो खाली है अभी भी, जो समझ नहीं आ रहा है कि क्या आएगा क्या आएगा क्या आएगा, वो, वो, वो psychology है, स्ट्रैटेजी नहीं है। Because technical analysis is so simple यार, मूविंग एवरेज राइजिंग होना चाहिए, सपोर्ट करना है, बाय करना है, क्या, क्या बड़ा बात है इसमें। बट उसके बावजूद भी ऐसे बड़े-बड़े लोग होते हैं दुनिया के, आई कैन से बड़े-बड़े लोग, real estate businessman, owners, big VPs come into market to think कि भाई मैं तो इतना सक्सेसफुल हूँ, मैं तो पैसे बना ही लूँगा। बट जब वो मार्केट में आते नहीं बना पाते पैसे। उसका रीज़न है यहाँ पे कुछ ना कुछ गड़बड़ है, उनको वो सूट नहीं कर रहा है, उनको वो psychology को वो पकड़ नहीं पा रहे कि क्या सोच करके ट्रेड करना होता है। अभी कुछ दिनों पहले आईपीएल, आ, चल रहा था, कुछ आई कैन से मंथ और सो पहले। सो वो टाइम पे जब लास्ट ओवर पे दो और बॉल में दस रन की ज़रूरत थी, वो टाइम पे जडेजा को अंदर ये पता होगा कि मैं जिता सकता हूँ। It's a psychology, it's a psychology, पता था उसको। उसी तरीके से अगर trader है तो trader को ये पता होता है कि मैं पैसे बना लूंगा। ये नहीं पता होना चाहिए, ये गलत psychology है। ये क्रिकेटर के लिए सही है, ये बिजनेस में सही है, ये जिंदगी में सही है, ये शायद health, wealth and relationship and happiness में सही है, but when it comes to stock market, मुझे पता है कि मैं पैसे बनाऊंगा, ये गलत है।
आप पूछोगे कैसे Siddharth? बिकॉज आप कोई स्टॉक अगर सौ पे बाय करते हो और वो स्टॉक अगर ऊपर जाता है थोड़ा सा और फिर नीचे आना शुरू करता है, आप बोलते हो मैं पैसे बनाऊंगा, वो सौ वाला स्टॉक एक सौ दस जाता है, फिर वापस नीचे आता है, नब्बे आता है, अस्सी आता है, आप बोलते हो या नहीं मैं तो पैसे बनाऊंगा, कर हर मैदान फतेह, मैं तो पैसे बनाऊंगा, लक्ष्य तो हर हाल में पाना है। फिर लक्ष्य वो सौ का पहले दो सौ था, डबल करेंगे, अभी लक्ष्य हो गया कि अरे भाव टू भाव आएगा तो मैं निकल जाऊंगा, लक्ष्य तो हर हाल में पाना है, सौ आएगा तो निकल जाऊंगा। That's psychology. इस तरीके से दस बार होता है और ग्यारहवीं बार जब स्टॉक सौ रुपये पे बाय होता है, दो सौ रुपये जा सकता है, लेकिन एक सौ दस आता है ना, तब इंसान निकल जाता है डर करके कि चल दस रुपया तो मिल रहा है, निकल जाता हूँ, और वही स्टॉक फिर दो सौ जाता है। That's psychology. जब पूरी दुनिया टेलीग्राम पे देख देख के ग्रुप बना बना करके ट्रेड कर रही है और हम भी उसी में घुसे जा रहे हैं, it's psychology. It's just a single question कि यार कौन सा प्रोफेशनल trader ऐसे ट्रेड करता है बे? कोई नहीं करता है, कोई ऐसे टेलीग्राम ग्रुप से पैसे नहीं बना सकता है, लेकिन it's a psychology. इस तरीके से मैं psychology पे शायद दो घंटे बात कर सकता हूँ, पर आगे जाते हैं अभी। Don't trade if your life does not permit. Trade मत करो अगर ज़िंदगी परमिट नहीं करे। ऐसे कितने लोग हैं जो intraday trading करते हैं एंड दिन में पंद्रह, पच्चीस, पचास बार फ़ोन निकाल के टर्मिनल पे जाके देखते हैं, ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं जॉब के साथ। अगर आप जॉब के साथ में intraday trading करते हो ऑप्शंस में, it's a goof up, it's it's a blunder. ना आप जॉब पे हंड्रेड परसेंट दे पा रहे हो, ना आप ऑप्शन ट्रेडिंग में हंड्रेड परसेंट दे पा रहे हो। मोबाइल पे बैठ करके चालू जॉब में आप अगर ट्रेड करोगे तो कैसे पैसे बनेंगे? You need to figure it out कि आपकी ज़िंदगी आपको क्या परमिट कर रही है, आपका माइंडसेट आपको क्या परमिट कर रहा है, आपका risk management आपको क्या परमिट कर रहा है, आपके आने वाले अगले इवेंट आपको क्या परमिट कर रहा है। वेरी रिसेंटली हमारी टीम मेंबर है ऑफिस में, आ, वो कहता है कि Siddharth मेरे पास दो लाख रुपए है, मेरे को एक साल बाद ज़रूरत है, ये दो लाख को ज़्यादा नहीं, मतलब एक आध लाख पचास हज़ार भी प्रॉफिट बना तो चलेगा एक साल में, which is twenty five percent. I am like देख तेरा एक्सपेक्टेशंस तो सही है पच्चीस टका, लेकिन एक साल में क्या करना है? तो she is like घर खरीदना है। आई एम लाइक अगर एक साल बाद घर खरीदना है then that's a scared capital, you can not afford to lose that capital. In that scenario don't trade, don't trade. Yeah I am not a motivational speaker, I am businessman. मैं trader हूँ, मैं मैं सही चीज़ बताऊंगा आपको, मोटिवेट करने नहीं आया हूँ मैं, रास्ता दिखाने आया हूँ कि पैसा कैसे बनेगा, छोटे अकाउंट से बड़ा कैसे बनेगा। दो लाख से ट्रेड मत करो, दूसरा फुकट का देखो पच्चीस हज़ार पड़ा रहेगा, वो डालो मार्केट में और ट्रेड करो।
Yes, so don't trade if your life is not allowing you to trade. उसके बाद में फॉलो 21 एन रूल। इसका मतलब होता है कि कोई एक सिस्टम पकड़ो और मिनिमम 20 ट्रेड करो टू अंडरस्टैंड कि वो सिस्टम क्या है, कैसा चलता है, क्या चल रहा है या नहीं चल रहा है। Follow that 21 rule. अगर आप 21 रूल फॉलो करते हो तो कोई एक स्ट्रैटेजी आपने सीखा, मेरे से या किसी से भी एक स्ट्रैटेजी सीखा, उसमें 20 ट्रेड करो। So you understand, does it fits you, does it suits you, समझ में आया, मज़ा आया, कॉन्फिडेंस आया, ट्रेड मिला, कर पा रहे हो, टाइम दे पा रहे हो, अच्छा है नहीं है, चल रहा है नहीं चल रहा है, you will get an idea. So you need to find what suits you by these three method. Yes, awesome. So अगला पॉइंट है गो विथ द ट्रेंड। <laughs> इस पे मैंने इतनी बात करी है, इतनी बात करी है जिसका कोई हद नहीं है। That your job is to follow the trend. भाव भगवान छे, price is supreme, price is God. You just have to follow the price. વધારે વધારે લેવાનું, ઘટાડે ઘટાડે વેચવાનું. Buy when market is rising, sell when market is falling. It's a thumb rule of technical analysis. It's a thumb rule. अगर हम गिरती हुई बाजार में बाय करने जाएंगे, it's a catching a falling knife. गिरते हुए चक्कू को पकड़ रहे हो, and if you are shorting in a rising market then it's like stopping a launched rocket. जो रॉकेट लॉन्च हो चुका है उसको रोकने जैसा है, जो करीब करीब नामुमकिन है। So go with the trend. सबसे पहले ट्रैक मार्केट इन स्टेप्स। मैं आपको चार्ट पे चल करके दिखाता हूँ that what do I mean by that. किस तरीके से मार्केट को देख सकते हो आप, किस तरीके से मार्केट को देखना है, इज़ वेरी सिंपल। आपको मार्केट को स्टेप्स में देखना है। What do I mean by steps? Steps कैसे होते हैं हमारे बिल्डिंग्स में, स्टेप्स कैसे होते हैं। मार्केट ने ये बॉटम बनाया, फिर मार्केट यहाँ गया, फिर मार्केट यहाँ आया, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट नीचे आया, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट नीचे आया, फिर मार्केट ऊपर गया, फिर मार्केट नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर। इस तरीके से मार्केट की मूवमेंट हुई है। विजुअली आंख से इसी तरीके से मार्केट दिखनी चाहिए। And it requires lot of practice to reach to this level. आप कहोगे Siddharth ये तो बड़ा बेसिक बात है, इसमें कौन सा मतलब प्रैक्टिस, ये तो दिख ही रहा है ना मार्केट ऐसे। नहीं, पता है क्या दिखता है बीइंग अ trader? हमें दिखता है कि ओ मार्केट इज एट रेजिस्टेंस, ओ यहां पे देखो दो बड़ी ब्लैक कैंडल है, मार्केट नीचे जाएगा। एंड वही चीज आपने किसी टेलीग्राम ग्रुप में पढ़ी है एंड आपने किसी न्यूज चैनल में देखी है, बो you are going to make that view.
मार्केट को न्यूट्रल होके देखना होता है स्विंग्स में। मार्केट को स्टेप्स के जैसे देखनी होती है, कुछ इस तरीके से। मार्केट में आंख ही ऐसे चलनी चाहिए आपकी। Your eyes should move like this. It's requires lot of practice. जब आप ये करना शुरू कर दोगे तब आपको एक क्लैरिटी मिलेगा डॉ थियरी के हिसाब से। Dow theory is one of the oldest theory of technical analysis, जिस पे हमने बहुत रिसेंटली एक वीडियो बनाया था, वो आप देख सकते हो। सो, मैं ऐड कर दूंगा प्लेलिस्ट में, जो रिकमेंडेड प्लेलिस्ट होगी इस वीडियो के लिए सिर्फ। हाँ, so make sure you watch that Dow वाला वीडियो। तो आंख जब ऐसी चलेगी तो एक क्लैरिटी मिलेगी ट्रेंड पे। If you have a clear higher low and higher high, so you know it's buy. अगर आपको क्लैरिटी है swings highs and swings low की, तो बहुत ईजी हो जाता है ट्रेड करना। But it's in a second ये दिखना चाहिए ना, ग्लैंस ये दिखना चाहिए, which requires lot of practice. उसके बाद में बात आता है buy when stock is rising, sell when stock is falling, जो मैं ऑलरेडी बोल चुका हूँ, बट मैं आपको यहाँ पे अगर कुछ एग्जाम्पल के तौर पे दिखाना चाहूँ, देन ऑलवेज रिमेंबर मार्केट इसी तरीके से परफॉर्म करता है। यहाँ पे आपको आधे चार्ट में क्लियर राइजिंग मूविंग एवरेज दिख रही है जहाँ पे मार्केट ऊपर जा रहा है, और बाकी का आधे चार्ट में आपको क्लियर फॉलिंग मूविंग एवरेज दिख रही है जहाँ पे मार्केट नीचे जा रहा है। बस that's that that sum up the wiseness, wisdom जो होती है ना, विजडम, जब हम स्पिरिचुअलिटी सीखते हैं, जब हम सच को जानने के लिए जाते हैं, भगवत गीता, बाइबल, कुरान, वेदांत आप पढ़ोगे, अष्टावक्र गीता आप पढ़ोगे, उपनिषद आप पढ़ोगे। सो जब हम मैं मैंने जब ये सब किताबें पढ़ी तो बड़ी आसान सी चीज़ें लिखी होती है that be in a present moment. भैया वही तो सबसे मुश्किल है। एक मिनट तक अपनी सांस देख देख के दिखाओ बिना फ्यूचर या पास्ट में जाए। It's very difficult, it's very difficult. हाँ, सो ये वैसा है, ये जो चार्ट है rising falling is like be in a present moment, accept your past and forgive people and forgive yourself. सुनने में कितना आसान बेसिक लगता है, हाँ यार Siddharth, जो बीत गया बीत गया, उसे हम बदल नहीं सकते हैं, माफ कर दो लोगों को और खुद को और आगे बढ़ो।
Is it actually so simple? अगर क्या, क्या ये इतना सिंपल है जितना बोलने में या सुनने में है? शायद नहीं। इसीलिए दुनिया में इतने दुख है, तकलीफें है। That's why we say life is suffering. जन्म भी दुखा, जीवन भी दुखा, मरण भी दुखा, इसलिए कहा जाता है। इसीलिए ये जो गीता, अष्टावक्र गीता या उपनिषद्स हो गए, इन, इन सारी ग्रंथ में बातें बड़ी सिंपल से लिखी हुई है। जैसे ये एक स्टेटमेंट है, buy when stock is rising, sell when stock is falling. हाँ पता है ये तो, पता है ये तो नहीं भाई, ये जिंदगी बना देगा उतार लिए तो। जैसे बी इन प्रेजेंट मोमेंट, अगर उतार लिए जिंदगी में तो जिंदगी बदल जाएगी। अरे पास्ट को छोड़ो, जो हो गया हो गया। ये इतनी चीज समझ में आ जाए ना तो जिंदगी बदल जाएगी। माफ कर दो यार लोगों को भी और खुद को भी, इतनी चीज मिल गई ना तो जिंदगी बदल जाएगी। ये वैसा है। लुपिन देखो, few of the classic example of our self, मतलब हमने जो किए हैं या बहुत करीब से लोगों को देखा हुआ है पैसे लॉस करते हुए एंड प्रॉफिट करते हुए। वैसे कुछ मैं आपको एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ। लुपिन देखो, लुपिन जब, जब टॉप बना वो टाइम पे, अ, काफ़ी टाइम से एक बुलिश टेरिटरी में था, राइजिंग मूविंग एवरेज जब फॉलिंग हुआ वो टाइम पे वी हैड वी एग्जिटेड क्लाइंट्स, कुछ क्लाइंट्स के पास था, लोगों के पास था, जो हमने कह रहे थे बेचो बेचो बेचो, बट उनको बेचना नहीं था। बट आज आप देखो कहाँ पे है। One more classic example is Maruti. 1500-1700 वाला स्टॉक वन साइड 10,000 होता है एंड 10,000 से it's just comes down. One more stock, old one, काफी बहुत पुराना है but still that stands true, भेल। किस तरीके से उस रैली में crazy bull run, once that rally ended कचरे के भाव में बिक रहा है। One more example I can say, थोड़ा सा पुराना, येस बैंक, किस तरीके से चल रहा था, भाग रहा था, उड़ रहा था, क्या हो गया? Buy when stock is, stock price is rising, sell when stock price is falling, period. पत्थर की लकीर बना सकते हो आप एज अ नया trader, as a beginner trader, as a छोटा अकाउंट अगर आपका है, ये आपके लिए गुरु मंत्र होना चाहिए कि आप इसको लाइक मंत्र पकड़ के लाइक जाप करो उसका। Buy when price is rising, sell when price is falling, buy when price is rising, sell when price is falling, buy when price is rising, sell when price is falling, buy when price is rising, sell when price is falling.
मंत्र जाप होना चाहिए इसका, उतना ये की पॉइंट है। Never ever buy a stock which is falling, never ever short a stock which is going up. बहुत बड़ी चीज़ है। उसके बाद में आता है, uh, see market as it is and have guts to follow it. बहुत बड़ा पॉइंट है ये। Uh, I, I know one guy who exited the 2020 का top. This is the date we, uh, said कि it seems done, and he exited at the top with the basic strategies which we follow. But जब ये मार्केट घूमा ना बॉटम से, तब वो बाय नहीं किया। तब उसको लगा कि भाई वैक्सीन नहीं बना, मार्केट कैसे ऊपर जा सकता है, अभी तक तो प्रॉब्लम है, पूरी दुनिया बंद है, कोविड आया है, लॉकडाउन हुआ है, मार्केट ऊपर नहीं जा सकता है। बेचने में उसने बुद्धि नहीं लगाई, मूविंग एवरेज को फॉलो किया, भाव को फॉलो किया, भाव भगवान से फॉलो किया to sell the market. But जब वापस खरीदने की बारी आती है बॉटम में, वो अपने दिमाग लगाता है, लॉजिक लगाता है कि ये ऊपर नहीं जाएगा। And we know what happens in 2020 and 2021. That was crazy, massive bull rally, mind-boggling. So have a guts to follow the market. It's again seems pretty simple, but it's massive that have guts to follow the market. उसके बाद में आता है थिंक इन परसेंटेज। क्या होता है think in percentage? Think in percentage का मतलब होता है कि ये मत बोलो कि मुझे पच्चीस हज़ार के कैपिटल पे पाँच हज़ार बनाना है, मुझे पच्चीस एक लाख के कैपिटल पे महीने का दस टका बनाना है, मतलब दस हज़ार बनाना है। बोलो कि मेरे को दस परसेंट बनाना है, परसेंटेज में आओ। एक लाख रुपए पे अगर आपको दो, दो हज़ार बनाना है महीने का, महीने का दो टका, साल का चौबीस टका हुआ। अगर आपको, आप बोलते हो यार पाँच सात हज़ार बनाना है, महीने का पाँच सात परसेंट मतलब साल का साठ से अस्सी परसेंट होता है। सो ये मैथमेटिक्स क्लियर होना चाहिए आपको। थिंक इन परसेंटेज। जो मेरे फैमिली वाले आते हैं कहते हैं कि यार Siddharth पच्चीस पचास हज़ार डालते हैं, महीने का दो पाँच हज़ार निकल जाना चाहिए। They are expecting ten percent a month, hundred percent a year. एक बात बताओ, सच एकदम दोस्त के जैसे, भाई के जैसे, अगर, अगर अगले पाँच साल में आप सिर्फ साल के पच्चीस परसेंट बनाते हो ना, दुनिया ढूंढते हुए आएगी आपको, आपके घर तक पहुंच जाएगी।
आप पूछोगे कैसे? क्योंकि आज के टाइम पे करोड़ों रुपए, करोड़ों लोगों के खरबों रुपए, खरबों आई सेड, बैंक की एफडी में पड़े हैं चार परसेंट, पाँच परसेंट में, साढ़े पाँच परसेंट कुछ लोग के लिए। सो, अगर आप पच्चीस परसेंट साल का बनाने की ताकत रखते हो, विच इज जस्ट पच्चीस हजार इन अ ईयर एक लाख के पोर्टफोलियो पे, एंड अगर आप पच्चीस हजार के पोर्टफोलियो पे ट्रेड करते हो तो सिर्फ छः साढ़े छः हज़ार रुपये, सिर्फ साढ़े छः हज़ार रुपये पच्चीस हज़ार रुपये अगर आप बनाने की ताकत रखते हो ना पाँच साल तक, दुनिया ढूंढती हुई आएगी आपको घर पे, बिकॉज दुनिया को चाहिए पच्चीस परसेंट। बीइंग अ trader, हम जब ऑप्शंस के नंबर्स देखते हैं हमको लगता है दिन में बनता है पच्चीस टका, हफ्ते का पच्चीस टका बनता है, अरे छोड़ महीने का तो ऐसे निकाल लूं मैं, ऐसे बस तो डिसिप्लिन आ जाए ना तो निकाल लूं। दैट्स क्रेजी. बट ये बन सकता है, मैं ना नहीं बोल रहा हूं, लेकिन जो फोकस होना चाहिए ना वो ये होना चाहिए कि यार एक अकाउंट में साला साल का तो बनाता हूं। बहुत बड़ी बात बोल रहा हूं मैं, ध्यान से सुनना। अगर आपको हीरोपंती करना ही है और आप बोल रहे हो कि अरे महीने का पच्चीस बनाएंगे, तो अब मैं क्या बोल रहा हूँ, दो अकाउंट खोल लो ना, open two separate demat account and in two separate demat account, एक अकाउंट में साल का पच्चीस बनाओ, पच्चीस टका बनाओ और दूसरे अकाउंट में महीने का बनाते रहो, कौन ना बोल रहा है। लेकिन एक अकाउंट में भी साल का पच्चीस टका बना लिए पाँच साल तक, लिखवा करके ले लो मेरे से, दुनिया ढूंढती हुई आएगी आपको। सो थिंक इन परसेंटेज। दूसरी बात, have max loss in mind per trade, it should be not more than two percent of of your portfolio. हमेशा एक मैक्सिमम रिस्क दिमाग में होना चाहिए कि मुझे कितना रिस्क लेना है मेरे पोर्टफोलियो का। हर ट्रेड में जब नया नया trader आता है उसे लगता है कि भाई सौ शेयर ले ले, हजार शेयर ले ले, पचास शेयर ले ले, पाँच लाख का माल ले ले। जिनके कैपिटल बड़े हैं, जो आज you know there are lot of businessman come to us, मिलने के लिए आते, रियल एस्टेट में पैसा बनाया बहुत, लेकिन मार्केट में नहीं बन रहा है। I am big I am a big VP of a big company, लेकिन मार्केट से पैसा नहीं बन रहा है, सर क्या करूँ? आई एम लाइक, जब मार्केट में जाते हो ना तो वीपी का बिल्ला उतार के जाओ, जब मार्केट में जाते हो ना तो वो रियल एस्टेट टाइकॉन का ताज नीचे उतार के जाओ, यानी एक हम्बल शुरुआत करो पंद्रह हजार से, जैसे आपने बीस साल की उम्र में की थी आज से पच्चीस साल पहले।
In that scenario you can make money. And उसके अलावा ग्रो बाय वन परसेंट डेली। इसका मतलब ये नहीं है कि portfolio grow by one percent daily. As a human being, as a trader, I can say grow one percent daily. उसका मतलब क्या होता है कि आज मैंने अगर सौ चार्ट करे, कल एक सौ एक करूँगा। आज मैंने मेरे माइंडसेट पे आधा घंटा काम किया, कल इकतीस मिनट करूँगा। आज अगर मैंने आ, दो तीन गलतियाँ करी ट्रेडिंग में, कल एक गलती कम करूँगा। आज अगर मैंने प्रैक्टिस करा, मार्क करा, कल थोड़ा ज़्यादा करूँगा। जो भी करना है रोज़ बरोज़ इम्प्रूव होते जाओ, इम्प्रूव डेली, थोड़ा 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 खुद को प्रोग्रेस करते जाओ, इम्प्रूव होते जाओ, सो that आप जब आज से एक साल बाद, दो साल बाद खुद को देखो, so you see a humongously improved version of yourself. So improve daily. उसके बाद में don't run behind fancy number shown on social media. See, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि सारे नंबर एडिटेड है, मे बी किसी ने पैसे बनाए भी, लेकिन just understand everybody has a different journey. Again मैं स्पिरिचुअलिटी का एग्जाम्पल देना चाहूँगा। सो uh, जिस तरीके से we say every soul has its own journey, हर एक इंसान की, हर एक सोल की अपनी अपनी एक जर्नी होती है, हर एक इंसान की अपनी अपनी एक जर्नी होती है। आप सोल में नहीं मानते हो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जूनियर केजी में भी हर बच्चे की अपनी जर्नी होती है। किसी को फर्स्ट, कोई फर्स्ट आता है, कोई लास्ट आता है, इट्स ओके, इट्स ओके। शायद जिंदगी में वो लास्ट आया हुआ बच्चा फर्स्ट आ जाए। We, you never know, right? We have seen lot of examples like that. हमने बहुत सारे एग्जाम्पल्स ऐसे दुनिया में देखे हैं जो शायद पढ़ाई में खराब थे बट जिंदगी में बहुत आगे है। सो, उसी तरीके से ट्रेडिंग में आप कंपेयर मत करो, don't compare yourself with people कि यार उसका इतना बन गया उतना बन गया। मैं बोल रहा हूँ कोई एडिट नहीं कर रहा है, सबके सही नंबर है, उसके बावजूद भी आपको देखने की क्या जरूरत। अच्छा मोटिवेशन मिलता है, अच्छा मोटिवेशन मिलता है, क्या हो गया मोटिवेशन से? कुछ हुआ नहीं हुआ। दूसरा पॉइंट मेरा वही था, motivation is crap, strategy and belief is everything. Motivation is crap, strategy and belief is everything. आपके पास अगर सही स्ट्रैटेजी है, पिछले कुछ टाइम पहले मैंने ऑप्शंस की स्ट्रैटेजी अपलोड करी है, आपने अगर देखी होगी तो ऑप्शंस की स्ट्रैटेजी पे मैंने इतना डिटेल में स्ट्रक्चर्ड वे में बताया है जो शायद और कहीं नहीं है यूट्यूब पे। किस तरीके से हर चीज को पिन पॉइंट करके देखना है एंड डिसिप्लिन से ट्रेड करना है बिना डिस्क्रिशनरी या दिमाग लगाए। Motivation is crap, अच्छा, मजा मजा आने से पैसा बनना बनता होता ना तो संदीप माहेश्वरी देख के सब लोग खरबोपति हो जाते हैं। मजा आता है संदीप देखते। By the way is my favourite. हाँ, सो मैं बिल्कुल नॉट इवन वन परसेंट में नेगेटिव बोल रहा हूँ, बट देन सिर्फ देख कर ही बन जाते, समझ समझ के एग्जीक्यूट करके तो बन ही जाएंगे, बट देख के ही अगर मोटिवेशन से बन जाते। So motivation is crap. Everyone has their own journey, everyone has their own way of figuring it out. किसी को तीन महीना लगेगा, किसी को भी तीन साल लगेगा, it's okay. You need to embrace your journey. हाँ, स्ट्रैटेजी बनाओ, उस पर विश्वास करो, सब बनेगा, सब पैसा, सब पैसा बनेगा। स्ट्रैटेजी होना चाहिए, स्टॉक सेलेक्ट कैसे करना है, ट्रेंड कैसे पता चलेगा, एंट्री कहाँ करना है, स्टॉप लॉस कहाँ रखना है। आज मैं आपको आखिरी दो पार्ट में swing trading एंड intraday का यही चीज़ बताने वाला हूँ कि किस तरीके से कहाँ पे, हेलो ध्यान से सुनो, किस तरीके से कहाँ पे स्टॉक से कौन सा स्टॉक सिलेक्ट करना है, ट्रेंड कैसे पता चलेगा, एंट्री कैसे करना है, स्टॉप लॉस कहाँ पे रखना है, क्वांटिटी कैसे गिननी है, री एंट्री कैसे करना है, टारगेट कैसे करना है, उससे पैसा बनता है। मुझे कॉफी, मुझे जिम जाना है, ये मोटिवेशन है, उससे वजन कम नहीं होता है। उधर जाके जिम जाके उधर पंद्रह किलो का डंबल उठाना पड़ता है, एंड वो भी एक दिन नहीं, रोज, तब जाके कुछ होगा। So motivation is crap, strategy and belief is everything. उसके बाद में work in private, succeed in private and celebrate in private. That's awesome. हाँ, very unique thing. Uh, but I believe in this thing. See, I come from very humble background. I come from very humble family, extreme middle class people, uh, parents, and पूरा माहौल ही वही रहा है. Typical Indian middle class family, humble people. So we, we never knew celebrating in big way. हमारे लिए सेलिब्रेशन तो यार घर में बासुंदी बन गई, सेलिब्रेशन हो गया यार। कुछ भी, इवन आज के टाइम पे भी कुछ खरीदा, कुछ किया, चार लोग आए, सिस्टर आई, एक भाई आया, बासुंदी बनी, पूजा हुई, दैट्स इट। सो सेम चीज़ मैं शायद आपको देना चाहूँगा जो मुझे मिली है अपनी ज़िंदगी में, that work in private, work so hard that you are one of the most hardest working people on the planet. Succeed in private.
दुनिया को क्यों दिखाना यार? Why you want to put it on a social media? Just for a psychological pleasure and then celebrate in private. Celebrate करो अपनों के साथ, उनके साथ जिनको एक्चुअली आई कैन से आप प्यार करते हो। Work in private, succeed in private, celebrate in private. And आप अगर मुझे देख रहे हो, आई अज्यूम कि आप मेरे जैसे हो, बिकॉज जनरली हम वो एक वाइब मिलती है ना वहीं पे देखते हैं, specially this kind of very small long video. हम किसको तीन घंटे देते हैं यार? हाँ, बहुत बड़ा वीडियो होने वाला है, हम किसको इतना टाइम देते हैं? So you you are on a same vibe, I believe. That's why you are watching such a long video and you are sticking till here. So since you are on that path of not showing off, it's a right path. चाहे पूरी दुनिया क्यों ही ना शो ऑफ में बिजी है, I'll say it's a right path. Let's keep walking on that. Work in private, succeed in private and celebrate in private. उसके बाद में आगे छठा पॉइंट आता है, follow Pareto principle. Equity versus options, penny stock and crypto, 80-20. So 80% of people succeed in equity. 80% of people succeed in equity, 20% people succeed in options of penny stock and crypto. So पहले इक्विटी में पैसा बनाओ, इक्विटी में मास्टरी करो, इक्विटी में मजबूत हो जाओ, बाद में आगे जाओ, because it's easier to make money over there. Short में ख़त्म कर रहा हूँ ये पॉइंट, बट उसकी इंपॉर्टेंस को वो मत करना। हम्म, दूसरा point, learn pyramiding and trailing stop loss, because 80% money is made in that. This is mind boggling. Pyramiding क्या होता है? पिरामिडिंग होता है कि आप कोई स्टॉक अगर 100 पे बाय किया, 200 पे बेच दिया, वो तो ठीक है, लेकिन आपने 100 पे बाय किया, 110 पे बाय किया, 130 पे बाय किया, 150 पे बाय किया, 170 पे बाय किया, 190 पे बाय किया, 200 पे बाय किया, फिर स्टॉक नीचे आता है 180 पे, आपने सब काट दिया, सब एग्जिट कर दिया। That's a pyramiding. And trailing stop loss क्या होता है? लेट्स से आपने 44 मूविंग एवरेज के केस में यहाँ पे बाय किया एंड यू गो कंटिन्यू, मतलब आप उस ट्रेड को कंटिन्यू करोगे, वन इस टू टू पे एग्जिट नहीं कर दोगे। स्टॉक ऊपर जा रहा है, आप मूविंग एवरेज के साथ में स्टॉप लॉस ऊपर कर रहे हो, स्टॉक ऊपर जा रहा है, स्टॉप लॉस ऊपर कर रहे हो, स्टॉक ऊपर जा रहा है, स्टॉप लॉस ऊपर कर रहे हो, स्टॉक ऊपर जा रहा है, स्टॉप लॉस ऊपर कर रहे हो, मूविंग एवरेज के नीचे आएगा तो आप एग्जिट कर दोगे and bang, let's say moving average के नीचे आया और आपने वो एग्जिट कर दिया। That's a trailing stop loss. Most of the money made are in pyramiding and trailing.
इसी तरीके से पैसे बनते हैं, बड़े पैसे इसी तरीके से बनते हैं। एंड उसके बाद में आता है focus on risk to reward ratio. आप अपने रिस्क टू रिवॉर्ड रेशियो पे फोकस कीजिए। रिस्क टू रिवॉर्ड क्या होता है? अगर आपका लेट्स से 300 का एंट्री, 280 का stop loss, so target random मत बनाइए, 330 पे आया तो निकल जाऊंगा, it's not right target, just one is to one point five. Risk to reward terms में सोचिए कि अगर मेरा 20 रुपया जाएगा तो कितना आना चाहिए, एटलीस्ट मिनिमम 40 आना चाहिए, 40 to 60 could be a good number, one is to two, one is to three. अगर बिगिनर हो तो one is to one, one is to two आप फॉलो कर सकते हो, but with the time you can go for one is to two, one is to three. उस तरीके से आप कंटिन्यू कर सकते हो। चलो great, it was like crazy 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 learning, मज़ा आ गया मेरे को ही, फैंटास्टिक। लाइक जो चीज़ें मैंने, मैं खुद बोल रहा था, मेरे को ऐसा लग रहा था क्या क्या डायलॉग मारा था क्या, that was great learning I can say. I I hope आप नोट्स बना रहे हो एंड आप यहाँ तक वीडियो देख रहे हो, दैट्स क्रेजी। कमेंट में टाइम स्टैम्प डालना कि यहाँ तक वीडियो हुआ, जितना भी टाइम हुआ है, pin it down, so I know कि आप लाइक एक आध डेढ़ घंटे तक वीडियो अगर देख रहे हो तो बड़ी बात है, क्योंकि मोस्ट लोग देखते नहीं हैं यहाँ तक। देन आगे बात करते हैं technical analysis. सो बेसिकली ये वीडियो हम तीन पार्ट में let's I can say shoot करेंगे, आपको हम दिखाना चाहेंगे। फर्स्ट पार्ट जो मैंने खुद ने लाइव लिया आपके लिए, why stock market, why India, then create trading plan मैंने लाइव लिया। देन अगला कुछ पार्ट मैं चाहूँगा कि आप best of the best content देखो, क्योंकि इतने वीडियोज़ है हमारे खुद के चैनल के ऊपर which is mind boggling. So चाहे वो माइंडसेट के ऊपर है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, technical analysis स्ट्रैटेजीज, तो ये मैं चाहूँगा कि आप थोड़ा सा बेस्ट ऑफ द बेस्ट चीज़ देखो। एंड देन फिर से हम वीडियो के एंड में लास्ट पॉइंट के लिए मैं खुद आकर के आपको लाइव बताना चाहूँगा, सिखाना चाहूँगा। अगर आपको ज़िंदगी में कभी भी technical analysis में पॉइंट बनाना है तो अगली तीन, साढ़े तीन, चार मिनट मैं चाहूँगा कि आप पूरे ध्यान से यहाँ पे देखना। Understand trends. Prices tend to move in trends. A series of higher high and higher low indicates uptrend, while a series of lower highs and lower lows indicates a downtrend. मैं यहाँ पे आपको एक ब्लैंक चार्ट में दिखा देता हूँ, जो यहाँ पे डेफिनेशन दी हुई है हायर हाई और हायर लो होना चाहिए। सो, यहाँ पे आपको दिख रहा है कि यहाँ पे हायर हाई और हायर लोज बन रहे हैं, a series of higher high and higher lows, that's why this is a uptrend. And यही दूसरे चार्ट पे आप देखोगे lower highs and lower lows बन रहे हैं, that's why this is called a down trend. चलो ये तो किताबी बातें हो गई। Practically always remember this, भाव भगवान छे। Trend is your friend until it's bend. चाहे आप अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड के definition higher high higher low से निकालो, चाहे आप एक मूविंग एवरेज लगा करके निकालो, चाहे आप आरएसआई लगा करके निकालो, चाहे आप मैकडी लगा करके निकालो, चाहे आप स्टोकास्टिक लगा लो, चाहे आप एलियट वेव लगा लो, चाहे आप फिबोनाची लगा लो, चाहे आप प्लेन प्राइस एक्शन से अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड निकालो, लेकिन पैसे बनाने के लिए अप ट्रेंड या डाउन ट्रेंड का क्लैरिटी होना सबसे ज्यादा जरूरी है। अगर आपको बाय करना है एंड आप इस गिरती हुई मार्केट में बाय करना चाहोगे, आपका पैसा नहीं बनेगा। It's like a catching a falling knife. And अगर कोई स्टॉक ऊपर जा रहा है एंड उसे शॉर्ट करने की कोशिश, कोशिश कर रहे हो, then it's just like a stopping a rocket after it has launched, which is not possible. So understand the trend. अगर कोई मुझे सबसे बड़ा आपको ब्रह्मास्त्र देना है पैसे बनाने के लिए, तो ये, ये होगा। And I am giving you to you in absolutely free of cost on YouTube, because our mission is that हम एक करोड़ फैमिली तक पहुँचे, उनकी ज़िंदगी में फाइनेंशियल चेंजेस लेके आए, फाइनेंशियल बदलाव लेके आए 2025 के पहले। इसलिए हर हफ्ते 9 बजे फ्राइडे को वीडियो आती है। इसलिए च-, आ, हाँ, आपने चैनल पे 150 से ज़्यादा वीडियोस देखी होंगी। इसलिए इतना technical analysis पे चीज़ें, इतनी माइंडसेट एंड एक्स फैक्टर पे चीज़ें जिससे पैसा बनता है। यस, सो अभी आगे जब भी ट्रेड करो, अंडरस्टैंड द ट्रेंड्स। अगला स्टेप चार्ट रीड करने में आता है, identify support and resistance level. These are price levels at which a stock has repeatedly fallen or risen before reversing. They often act as triggers for price momentum. अगर सिंपल भाषा में आपको चार्ट पे ही सीधा जा करके दिखाऊं तो सपोर्ट आर द लेवल्स जहां पे पिछली बार भी मार्केट ऊपर गया था, तो ये लेवल पे लेट्स से पिछली बार मार्केट ऊपर गया था, अगली बार मार्केट वहां पे आता है एंड आप देखोगे उसी लेवल से बाउंस। नेक्स्ट टाइम मार्केट उसी लेवल पे आता है कुछ महीनों बाद, boom bounce. This is power of support trading. इसी को अगर उल्टा कर दे, रेजिस्टेंस की बात करें, मार्केट ऊपर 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 जा रहा था, ये रेजिस्टेंस आता है, वो रेजिस्टेंस से मार्केट गिरा, अगली बार जब वापस वही रेजिस्टेंस पे मार्केट जाता है, रेड कैंडल आता है और रेड कैंडल के बाद में बो।
अगले कुछ महीनों बाद मार्केट वही रेजिस्टेंस पे आता है, फिर एक बार वही रेजिस्टेंस पे मार्केट आकर के वो, दैट्स पावर ऑफ रेजिस्टेंस। जब जब मार्केट वो लेवल पे आया तब तब नीचे गया, and that's power of support. जब जब मार्केट वो लेवल पे आया तब तब मार्केट ऊपर गया। सो जो अगला पॉइंट हमारा आता है वो है trend lines. Trend lines is a beautiful concept जो आप हाइज एंड लोज को कनेक्ट करके बना सकते हो। मुझे अगर प्रॉपर आपको डेफिनेशन बताना है then I can say that trend line can be drawn connecting the highs and lows in the price to illustrate the trend and the price channel. अब मैं आपको एक चार्ट के एक ब्यूटीफुल एग्जांपल के साथ दिखाता हूँ। आप अगर ये चार्ट पे देखोगे सो ये जो नीचे में जो ब्लू डॉट किया हुआ है, ये दो डॉट को कनेक्ट करा एंड उस लाइन को ऑटोमेटिक एक्सटेंशन मिल गया। सो, जब ये दो डॉट को मैं कनेक्ट करता हूँ तो आगे की लाइन अपने आप एक्सटेंड हो गई, जो आप बहुत ही इजीली कर सकते हो सॉफ्टवेयर्स में। So when I connect this two lows, आगे जब जब सपोर्ट आता है तब तब मैं वहाँ पे बाय कर सकता हूँ। तब चार्ट को आगे कंटिन्यू करते हैं, देखते हैं कि किस तरीके से आगे सपोर्ट आया है। See this, isn't it amazing? And उसी को अगर मैं ऊपर ड्रॉ करूँ तो वो एक रेजिस्टेंस लाइन और you can say resistance trend line बन जाएगा। And obviously we'll need two highs और two dots to connect the highs. So ये डॉट डॉट दो ब्लू डॉट है, वहाँ पे मैंने लाइन को कनेक्ट किया ना, आगे का लाइन कंटिन्यूएशन में जाएगा। Now if you see market जब जब ऊपर जाएगा that channel will act और that upper line will act as a resistance line. That upper line will be act as a resistance line and वहाँ पे मार्केट जाएगा तो रेजिस्ट करेगा। सो, नीचे आएगा सपोर्ट, ऊपर जाएगा रेजिस्टेंस, नीचे आएगा सपोर्ट, ऊपर आएगा रेजिस्टेंस, नीचे आएगा सपोर्ट, ऊपर आएगा resistance. And this is a beauty of a technical analysis. हाँ, सो technical analysis एक, एक I can say ऐसी चिड़िया का नाम है जो उड़ती बहुत खूबसूरत है बट उसे उड़ाने आना चाहिए। चलता बहुत अच्छा है, चलाने आना चाहिए। हाँ, दौड़ता बहुत अच्छा है, दौड़ाने आना चाहिए। पैसे बहुत अच्छे बनते हैं, पैसे बनाने आने चाहिए। एनालिसिस बहुत अच्छा होता है, एनालिसिस करने आना चाहिए। And there are very few people who could be able to do it with Proper technical analysis, risk management and mindset, ये तीनों चीज़ें जब कंबाइन होती है तब जाके असली पैसा बनता है। It's not about just technical charts और it's not just about risk management, it's about all three things. मैं अगर आपको ट्रेंड लाइन पे और एक एग्जांपल दिखाना चाहूँ सिर्फ सपोर्ट्स का बाय के लिए, then it would be this. यहाँ पे आप देखोगे मैंने दो डॉट लिए, लाइन कनेक्ट करी एंड उसको फिर आगे जब जब अगर ये लाइन पे सपोर्ट आता है देन वी विल बाय। अब वो चार्ट जब आगे जाएगा जाएगा जाएगा, तब जब सपोर्ट अगर आता है तो वो टाइम पे our job is to buy above the high, stop loss below the low. And again मैं यहाँ पे स्ट्रैटेजी पे नहीं जाता हूँ एंड एंड कॉन्सेप्ट पे रहता हूँ, बिकॉज हम स्ट्रैटेजीज पे काफ़ी वीडियोस बना चुके हैं हमारे चैनल के ऊपर एंड आगे भी बनाएंगे, but this is something which is crazy and which you can follow. Yeah so that's one more example of trend line. मुझे अगर खुद को आपको चार्ट पे जा करके कोई एक आधी एग्जाम्पल देनी हो प्रॉपरली सिखाने के लिए, देन मैं आपको यहाँ पे एक एग्जाम्पल देना चाहूँगा। See this. So I will take this line, मैं ये डॉट कनेक्ट करूँगा इससे and I just close it up. मैं इसको थिक कर देता हूँ ताकि आपको दिखे एंड इस रेड को ब्लू कर देता हूँ। नाउ सी दिस, मैंने ये दो डॉट कनेक्ट किए, यहाँ पे पहला ट्रेड मिला, यहाँ पे दूसरा ट्रेड मिला। अभी तो मैंने मार्केट आगे भी नहीं किया है, उतना ही चार्ट है। सी दिस, सो ये दो ट्रेड आपको या ती, तीन ट्रेड मिले proper, yes. So that's your trade, मतलब ये this is one dot two dot, यहाँ पे तो हमने कनेक्ट करा था। I can say this is your first trade, this is your second trade and maybe this could be your third trade. मोटा मोटी तीन ट्रेड मिले, तीनों अच्छे चले। इस तरीके से आप इजीली ट्रेंड लाइंस को कनेक्ट कर सकते हो, ड्रॉ कर सकते हो, पैसे बना सकते हो। उसके बाद में अगर हम आगे जाएं तो बात आती है वॉल्यूम की। So basically volume, volume bar usually appear at the bottom of the chart and represent the number of shares traded during a specific period. Volume can be confirm the strength of the price move. Basically ये अगर चार्ट है एंड अप ट्रेंड है एंड वॉल्यूम भी ऊपर है तो बढ़िया है, डाउन ट्रेंड है एंड वॉल्यूम भी बढ़ ऊपर है, बढ़िया है। It's showing the strong trend है। अगर इसका ऑपोजिट है कि अप ट्रेंड है बट वॉल्यूम नीचे है, then it's a weak up trend, and अगर डाउन ट्रेंड है और वॉल्यूम कम है then it's a weak down trend. ये चार डायमेंशन एंड डायग्राम याद रखना जो मैंने आपको यहाँ पर ड्रॉ करके बताया है, जो आपको आगे जा करके काम आएंगे ट्रेड करने के लिए ना, आप वो एक वॉल्यूम एनालिसिस, वॉल्यूम स्टडी कर सकते हो। उसके बाद में आता है chart pattern. Common chart patterns like head and shoulders, triangles or a cup and handle can be a signal where the price is heading next. Chart pattern is one of the most commonly and widely used tool. Tool तो नहीं बोलते, क्या बोलते हैं, इट्स वाइडली यूज थिंग, जहाँ पे हम चार्ट पे जाते हैं एंड एक पैटर्न ढूँढने की कोशिश करते हैं। लेट्स से मैं किसी स्टॉक के चार्ट पे हूँ एंड वहाँ पे मुझे मिलता है ये डबल बॉटम। तो जब ये डबल बॉटम मिलता है it's indication to buy कि यहाँ से स्टॉक इसके हाइट के जितना डबल ऊपर जाएगा। वहीं अगर मुझे किसी और किसी स्टॉक में बेरिश साइन मिलती है, वहाँ पे मुझे डबल टॉप मिलता है which is M pattern, then it's a bearish sign and might stock can go down a lot. And इसी तरीके से और किसी स्टॉक में मुझे लेट्स से इस तरीके से एक ट्रायंगल मिलता है, मार्केट काफ़ी ऊपर गया, ऊपर जाने के बाद में एक ट्रायंगल पैटर्न बनता है एंड वो नीचे ब्रेक डाउन करता है। There is a high probability that this will go down and down and down. Isn't it amazing? So I started this very early and I was very fortunate uh, to start it very early. And जब मैं ये चीज़ें पढ़ता था, triangle and head and shoulder, it was very fascination for me. That was very fascinating, I can say. मज़ा आता था ये करने में, चार्ट्स प्रैक्टिस करने में, काम करने में, चीज़ों को एग्जीक्यूट करने में। And I belong to extremely extremely middle class family, जहाँ पे खाने खाते पीते I belong to good home, मतलब अच्छा खाना खाया, अच्छी जगह पे रहे, सर पे छत, पंखा, खाना पीना was really good, belong to Gujarati family, तो बहुत अच्छा था। बट you know middle class की ज़िंदगी ऐसी होती है कि आ, इतने पैसे हैं कि खुद को ये नहीं कह सकते कि पैसे है, एंड इतने पैसे हैं कि खुद को ये भी नहीं कह सकते कि पैसे नहीं है। That's a life of I can say middle class people. So उसी तरीके से पूरी ज़िंदगी निकली। And when I started market I had that huge fascination of money, यार पैसा बनाना है एंड एक फैमिली को एक अच्छी जगह पे लेके जाना है, एक अच्छी ज़िंदगी देना है, खुद को एक अच्छी ज़िंदगी देना है। एंड मे बी जो स्ट्रगल मेरे पेरेंट्स ने किया, जो मैंने किया, वो मेरे पेरेंट्स, मतलब when I start make money I don't want my parents to struggle the same way, और I don't want my future family to struggle the same way. So वहाँ से ये सारी चीज़ों की शुरुआत हुई। इनफैक्ट आज तो काफ़ी ईजी है आई कैन से मार्केट सीखना। आज इतने यूट्यूब पे कंटेंट है, इतना वीडियो है, गूगल है, किताबें है, अमेज़ॉन है। वो टाइम पे कुछ भी नहीं था यार। व्हेन वी स्टार्टेड बारह साल पहले, तेरह साल पहले कुछ भी नहीं था। There used to be few books जो हम पढ़ते रहते थे, रिपीट रिपीट मोड पे, वही का वही, वही का वही, वही का वही, एंड प्रैक्टिस करना, चार्ट को मार्क करना, दिन भर काम करना, एंड वो बहुत बार ऐसा होता है कि मैं कोई स्टॉक, मतलब हम लोग ने, हम लोग ट्रेड कर रहे हैं, मैंने पिक किया है, सो, और वो इट वर्क्स वेल, स्टॉक पचास टका बढ़ गया, ऑब्वियसली छः आठ महीने में पचास टका बढ़ गया या डबल हो गया। कभी बोला कि यार ये हफ्ते में निफ्टी ख़राब लग रहा है ना, एक्चुअली दो पाँच परसेंट निफ्टी गिर गया, तो जनरली बहुत बार जो टीम वाले लोग होते हैं हमारे, वो टीम मेंबर्स आते हैं तो बोलते हैं कि Siddharth कैसे। बहुत बार जो लोग हमारे पास सीखने आते हैं, जो पार्टिसिपेंट होते हैं कोर्स में, प्रोग्राम में, वो पूछते हैं Siddharth how you can predict so accurately, and I am like no यार, I am not predicting, it's just that sweat which I have given to the market. Now market is converted that sweat into money in 13 years. तेरह साल में उस पसीने और मेहनत को मार्केट ने कन्वर्ट किया है पैसे में, and it's nothing else. And I am sure आप आज आप बिगनर हो, नए हो, नया नया शुरू किया है, not a problem, absolutely not a problem. You can just start in this sequence. आज जो मैं आपको दे रहा हूँ वीडियो में, उसी सीक्वेंस में शुरू कीजिए, उसी फॉर्मेट में जाइए, and I am sure you will be able to make money, you will be able to succeed, because I come from humble backgrounds. I, I, I'm not that scholar. I was extremely mediocre in studies. Um, maths तो यार कॉपी करके पास होते थे आगे वाले में से, भाई दिखा जरा क्या करना है। Uh, so I'm pretty much average guy, but I just, I had that passion and मैंने उस एक चीज़ को पकड़ के रखा। मेरे को वो पता था कि यार technical analysis, चार्ट्स, मज़ा आता था ये सब करने। सो उस एक चीज़ को पकड़ के रखा and it paid us well. And I am sure आप भी अगर इस एक चीज़ को दिल से पकड़ के रखते हो, अगले आने वाले कुछ समय में या कुछ सालों में, it will give you money and there is no questions about it. Yeah, so have faith in yourself, have belief, do the hard work what is required and you will make money with this. Yes, आगे चलते हैं फिर इन बातों के साथ साथ। चलो, so next up is moving average. I am known for a 44 moving average. हमारे YouTube पे more than 1 crore view is on just this one word, 44 moving average. इतने वीडियोस है चैनल के ऊपर that, that you can maybe spend a whole day 24 hours just on my 44 moving average. Uh, Google पे जाके सर्च करोगे तो किधर कुछ नहीं मिलेगा, क्योंकि मेरा, मेरे ही, मेरी ही चीज़ें मिलेंगी, मेरा ही पीस ऑफ कंटेंट मिलेगा 44 मूविंग एवरेज। एंड This is one of the tool which you can use to make money. आज मैं 44 में डीप में नहीं जाने वाला हूँ, आज मैं technical analysis के उसमें हूँ, but then definitely you can watch this whole series and lot many more videos on 44 moving average. अगर मुझे चार्ट पे जा करके शॉर्ट में, सिंपल में, आसान भाषा में बताना हो फोर्टी फोर मूविंग एवरेज के ऊपर, then I will take you to my charts. यहाँ पे मैं इंडिकेटर में जाऊँगा, आप यहाँ पे देख पाओगे indicator, and I will add a moving average. Moving average, या सो ये निफ्टी का रीसेंट करंट चार्ट है as per I am shooting the video. So ये जो पहला फेज है, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा मूविंग एवरेज राइजिंग है, उसके बाद में आपको दिख रहा होगा मूविंग एवरेज फॉलिंग है, और उसके बाद में आपको यहाँ पे दिख रहा होगा फिर से मूविंग एवरेज राइजिंग है। तो मुझे बताओ कि जब मूविंग एवरेज फॉलिंग हो रहा है तब मार्केट कहाँ जा रहा है, और जब मूविंग एवरेज राइजिंग हो रहा है तब मार्केट कहाँ जा रहा है। जो थोड़े से होशियार होंगे वो कहेंगे नहीं नहीं ऐसा नहीं होता है, मार्केट नीचे जा रहा है इसलिए मूविंग एवरेज नीचे। हाँ मेरी जान, ऑब्वियसली मार्केट नीचे जा रहा है इसलिए मूविंग एवरेज नीचे जा रहा है, लेकिन मूविंग एवरेज से ये समझना, ट्रेड करना और पैसा बनाना आसान हो जाता है। See, I am a executor, मैं I I I am totally a Gujarati businessman, I am a hard core businessman. I when I trade I am धंधा कर रहा हूं मैं, ट्रेडिंग इज धंधा, इट्स अ बिजनेस। सो मुझे पैसा बनाना है मार्केट से। पैसा कैसे बनेगा? पैसा बनेगा ट्रेंड आइडेंटिफाई करके, लेबल लगा के कि ये अप ट्रेंड है बाय कर, या डाउन ट्रेंड है बेच इसको। वो लेबल कब लगाओगे? जब एक स्ट्रैटेजी होगा। स्ट्रैटेजी कैसे बनाओगे? Indicators, tools and price action से, और उनमें भी हजारों ऑप्शन है, उनमें से भी एक दो सिलेक्ट करने पड़ेंगे पैसे बनाने के लिए। And for me this is the moving average. So basically जब ये मूविंग एवरेज फॉलिंग है वो शॉर्ट करने का टाइम है, और जब ये मूविंग एवरेज राइजिंग है तब बाय करने का टाइम है। एंड आप इस पे नहीं, एनएसई में 1600 स्टॉक्स है, बीएसई में 5000 स्टॉक है, एंड शायद US, UK, Canada, Bangladesh and every country in the world, हर एक चार्ट चेक करो पूरी दुनिया के Stock Market के, एंड आपको यही पैटर्न मिलेगा, buy when price is rising and sell when price is falling. जब मूविंग एवरेज ऊपर जा रहा होता है तब आपको बाय करना है, एंड जब मूविंग एवरेज नीचे जा रहा होता है, फॉलिंग होता है, तब आपको शॉर्ट करना है, सेल करना है। इंडिया में नहीं, पूरी दुनिया के Stock Market का आप चार्ट्स देख सकते हो।
एंड ये कन्विक्शन एक्सपीरियंस से आता है। जब मैंने अपनी ज़िंदगी में पानी इतने साल से पिया है, हर दिन में लेट्स से 2 लीटर, तो एक साल में 700 लीटर, एंड पूरी ज़िंदगी में सोचो कितना पानी पिया है, तो मुझे उस पर कन्विक्शन है, भरोसा है कि किसी 2 साल के बच्चे को प्यास लगी है तो मैं उसे पानी पिलाऊंगा, क्योंकि मुझे पता है कि इससे प्यास बुझती है, चाहे वो पानी की प्यास हो या पैसे की प्यास हो। मैं जानता हूं कि कैसे बुझती है, क्योंकि मैंने इतने सालों से खुद की बुझाई है एंड जो लोग हमारे पास आते हैं उनकी बुझाई है, पानी की प्यास और पैसे की प्यास। So that's a moving average for you. Follow करो, पूरी की पूरी 44 की प्लेलिस्ट देखो एंड आप पैसे बना पाओगे। आगे चलते हैं फिर। Indicator and oscillator tool like RSI, which is relative strength index, which is moving average, conversion and divergence, Bollinger Band and stochastics can help to identify market condition not immediately visible from the price chart. Basically RSI, stochastic जैसे टूल हमें मार्केट प्राइस मूवमेंट में जो हमें दिक्कत आती है एंट्री पॉइंट के लिए, वो एंट्री पॉइंट थोड़ा सा आसान कर देते हैं। स्टोकास्टिक हो गया, आरएसआई हो गया, मैकडी हो गया, these are the tools and indicators जो हमें हेल्प करते हैं एंट्री करने के लिए। फॉर जस्ट एग्जाम्पल, हम अगर ये चार्ट ले लेते हैं तो ये चार्ट पे आप देख पाओगे जब जब मार्केट 30 के नीचे गया तब तब सुपर बाय मिला। Can you see that super buy areas? You can say like spring के जैसा फट गया स्टॉक, फट गया इज द राइट वर्ड। उसी तरीके से स्टोकास्टिक पे अगर मैं आपको कोई स्टॉक दिखाऊं तो यहाँ पे जब जब स्टोकास्टिक पे 70 लेवल के ऊपर जाने के बाद में स्टॉक नीचे आया, 70 क्रॉस किया, which is this area basically, जब वो क्रॉस करता है नीचे के साइड पे फट गया stock on a lower side. Hmm so इस तरीके से टूल्स एंड इंडिकेटर्स भी काम करते हैं, जिस पे अब एक एक टूल पे इतने बहुत ज़्यादा स्टडी है। It's a long journey, it's a long process. Bollinger Band पे हमारा एक बहुत ब्यूटीफुल वीडियो है जो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ देखने के लिए। You can definitely watch this video on Bollinger Band. So <laughs> it was one of the most deepest learning in, uh, into the technical analysis. इतना डीप शायद ही आपको कहीं पे मिलेगा। सो आई होप आपको, आपने सीखा होगा, आपको मज़ा आया होगा। अब, अब हम जाते हैं स्ट्रैटेजी की तरफ, which is our all time favourite strategy, which is 44 moving average. इनके सामने सीखा हो, so it will be a good revision video for you. 44 moving average के ऊपर आया, और अगर आप पहली बार देख रहे हो then Welcome to the world of 44 moving average traders. So बहुत ही आसान स्ट्रैटेजी है, बेसिक से सीखेंगे, बिल्कुल raw as a beginner. 44 moving average क्या होता है। So let's let's start what is 44 moving average and वहीं से शुरू करते हैं। Let's start.
चलो, सो बेसिकली पहले तो मैं यहाँ पे दिखाता हूँ क्या है स्ट्रैटेजी। वो स्टॉक सिलेक्शन कब करना है आपको? आपको स्टॉक सिलेक्शन करना है रात को, जब मार्केट बंद हो जाए तब। कौन, कहाँ पे? निफ्टी 50 में। सिर्फ निफ्टी 50 को ही देखना है और कोई स्टॉक्स को आपको नहीं देखना है। आप कहते हो कि sir I can afford to watch multiple chart, like मैं सर काम करने को तैयार हूँ। Awesome, focus on Nifty 200। So Nifty 200 के स्टॉक्स ले लो। और कब लोगे? रात को। तो यहाँ पे आ गया निफ्टी 200, ज़्यादा से ज़्यादा ले निफ्टी 50, I recommend Nifty 200 highest level पे, ठीक है। दूसरा, कब एनालिसिस करना है? रात को एनालिसिस करना है। क्या देखना है वो देखो। अब स्टॉक सिलेक्ट कैसे करना है? सो बेसिकली पहले वाइट पेज पे दिखा दूं, चलेगा? वाइट पेज पे दिखाता हूं पहले। So basically what you want is, you want a moving average which is 44 like this, ठीक है। सो आपका एक मूविंग एवरेज होना चाहिए जो ऐसा राइजिंग होना चाहिए, जो होना चाहिए 44 सिंपल मूविंग एवरेज। हम्म, मैं खाता भी सिंपल हूं, जीता भी सिंपल हूं और मूविंग एवरेज भी सिंपल यूज करता हूं। सो 44 मूविंग एवरेज सिंपल होना चाहिए। और साढ़े तीन बजे के, और आपको अगर मूविंग एवरेज का मीनिंग वगैरह नहीं पता है तो कोई बात नहीं है, मैं चार्ट पे आऊंगा तो आपको दिखा दूंगा, उसका चिंता मत करो आप। आपको बहुत ही सिंपल सा चीज है जो आपको चाहिए। आपको साढ़े तीन बजे मार्केट जो है वो करीब ऐसा कुछ बंद होना चाहिए, करीब ये लेवल पे नियर मूविंग एवरेज आपका क्लोजिंग आना चाहिए। क्या आप देख पा रहे हो मार्केट कहाँ पे है? सर लाइव चार्ट में दिखाओ ना। हाँ मेरी जान दिखाऊंगा, रुक जाओ, पहले कॉन्सेप्ट तो समझ लो मैं क्या बोल रहा हूँ। सो बेसिकली आप जब रात को नौ, साढ़े नौ या दस बजे ये देख रहे हो, वो टाइम पे आपको वैसे स्टॉक्स फिगर आउट करने हैं, आपको वैसे स्टॉक्स निकालने हैं। कौन से टाइम फ्रेम पे? पांच मिनट या पंद्रह मिनट, योर चॉइस। पांच मिनट या पंद्रह मिनट, योर चॉइस। वापस बोलूं, पांच मिनट या पंद्रह मिनट, योर चॉइस। सो ये दो में से, दो में से कोई एक चार्ट पे, दोनों पे जरूरत नहीं है, एक चार्ट पे आप वैसे स्टॉक निकालो जहां पे मार्केट यहां बंद दिया। हेलो, आप समझ गए? सो फॉर एग्जाम्पल मैं अभी के लिए पंद्रह मिनट लेता हूं, ठीक है। पंद्रह मिनट में जो चार्ट है, पंद्रह मिनट का जो चार्ट है वो यहां पे बंद दिया। फॉर एग्जांपल ये निफ्टी है, ठीक है, समझने के लिए निफ्टी है। सो ये निफ्टी का चार्ट पंद्रह मिनट में यहां पे बंद दिया। अब सुबह, अगले दिन सुबह मार्केट में यहां पे बनना चाहिए बिग ग्रीन कैंडल। कैसा होता है बिग ग्रीन? ऑब्वियस सी बात है, ऐसा होता है बिग ग्रीन। सो पहला कैंडल या दूसरा कैंडल चलेगा, पहला या दूसरा कैंडल, ठीक है। दो कैंडल में से एक कैंडल यहां पे बिग ग्रीन बनना चाहिए। So you it's like buy above the high, stop loss below the low.
That's your system. Buy above the high, stop loss below the low. And आपका जो टारगेट होगा वो कहाँ पे होगा? One is to two. One is to two का मतलब क्या होता है? सपोज फॉर एग्जाम्पल ये आपका जो एंट्री है वो है एक सौ एक रुपये का और आपका जो स्टॉप लॉस है वो है सपोज, अ, नाइन्टी फाइव रुपीज़ का। एंट्री को सौ कर देते हैं ताकि आपको समझने में ईजी रहे। सो बेसिकली आपका एंट्री है सौ रुपये का, स्टॉप लॉस है नाइन्टी फाइव का, तो आपका पाँच रुपये का स्टॉप लॉस हुआ, तो आपका जो टारगेट है वो होगा एक सौ दस रुपया। वन वन जीरो, आपका एक सौ दस रुपये का टारगेट हुआ। ये समझ में आया? आगे चलता हूं मैं, क्वांटिटी भी बताना है, लाइव एग्जांपल भी दिखाऊंगा, सब बताऊंगा, कहीं पे भाग के नहीं जाने वाला हूं और आप भी कहीं पे भाग के नहीं जाने वाले हो। ध्यान, ध्यान दो यहाँ पे और लिखते जाओ मैं जो जो बोल रहा हूं वो। एक घंटे में कैसे पैसा बनता है वो दिखाना हूं। प्रैक्टिकल एग्जीक्यूटेबल स्ट्रैटेजी, ज्ञान नहीं, एग्जीक्यूशन क्या करना है सिंपल भाषा में। देखो आपको क्या चाहिए, basically this is the software, इसका नाम है की स्टॉक्स। आपको अगर ये चाहिए तो आप ये गूगल कर सकते हो की स्टॉक सॉफ्टवेयर करके, और आशीष को अब मेल ईमेल आईडी कहीं पे मिलेगा उसको भेजना। Siddharth ने मुझे आपका नंबर दिया या ईमेल आईडी दिया, वैसा कुछ उसको भेजना और बोलना कि I want, uh, fifteen twenty day trial, Siddharth ने बोला है, वैसा कुछ तो मेल भेजना, तो वो आपको पंद्रह बीस दिन के लिए फ्री देगा और बाद में यू कैन चूज कि आपको की स्टॉक पे करना है या जो भी सॉफ्टवेयर पे करना है आप कर सकते हो। ऑसम। तो चलो सबसे पहले मैं आपको एग्जाम्पल एक दिखा देता हूँ। यहाँ पे अपन हम जाते हैं बीपीसीएल के चार्ट में। अब आप बीपीसीएल में पाँच मिनट का ये चार्ट है, पाँच मिनट बीपीसीएल का चार्ट है, और आप अगर यहाँ पे देखोगे सो यहाँ पे आपको दिख रहा है आपका hammer. So hammer is a bullish candle जो आप ऑलरेडी जानते हो। So you buy above the hammer, और ये डेट है, क्या डेट है ये? सिक्स्थ ऑफ अप्रैल, ठीक है। जब मैं शूट कर रहा हूँ ऑब्वियसली तो ये सिक्स्थ अप्रैल को मैं ये शूट कर रहा हूँ। सो यहाँ पे सिक्स्थ अप्रैल को ये सुबह की पहली दो कैंडल में मुझे 44 मूविंग एवरेज पे बुलिश कैंडल मिला, ठीक है। Can you see this bullish candle on a sixth April? So you buy above the high, stop loss below the low, one is to two is your exit. Moving average क्या होता है अगर आपको नहीं पता है तो बहुत सिंपल है। मूविंग एवरेज क्या होता है? Moving average is a average, average of last 44 days. तो अगर ये मूविंग एवरेज राइजिंग है तो स्टॉक ऊपर जाएगा, ऐसा हम अज्यूम करते हैं, और अगर मूविंग एवरेज फॉलिंग है तो हम स्टॉक नीचे जाएगा अज्यूम करते हैं। अब ये चाहे पांच मिनट का चार्ट हो, चाहे पंद्रह मिनट का चार्ट हो, चाहे डेली चार्ट हो, चाहे मंथली चार्ट हो, चाहे वीकली चार्ट हो। अगर मंथली में मैं रिकमेंड नहीं करता हूं कि आप फॉलो करो, वीकली तक ठीक है। सो बेसिकली निफ्टी का वीकली चार्ट देखो, ये राइजिंग फेज है और ये फॉलिंग फेज है। सेम चीज आप डेली में भी देखो, निफ्टी का ये राइजिंग फेज है, ये फॉलिंग फेज है। 44 सिंपल मूविंग एवरेज है, ये कहीं पे भी आपको मिल जाएगा। इसके बाद में ये निफ्टी का ही पचहत्तर, सेवेंटी फाइव मिनट का चार्ट है, ये राइजिंग फेज है, ये फॉलिंग फेज है।
Can you see this? अब यही चीज 15 मिनट पे देख लो, ये निफ्टी राइजिंग है, ये फॉलिंग है। जब मूविंग एवरेज राइजिंग होता है तो स्टॉक की ऊपर जाने की शक्यता, पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है, और जब मूविंग एवरेज फॉलिंग होता है तो स्टॉक का नीचे जाने का पॉसिबिलिटी ज्यादा होता है। लोगों को फॉलिंग में बाय करना होता है, सस्ता चाहिए, सस्ता चाहिए, नहीं मेरी जान, महंगा खरीदो, राइजिंग स्टॉक पे बाय करो। सो, वही फंडा यहाँ पे आप intraday में यूज कर रहे हो और ये आपका पहला एक घंटे में खत्म हो जाना चाहिए ट्रेडिंग। तो अब सवाल आता है क्वांटिटी कैसे गिनना है सर, क्वांटिटी सीखना है पक्का? चलो आओ क्वांटिटी सिखाता हूं मैं। सो बेसिकली सबसे पहले खोलना पड़ेगा हमें Excel sheet. This is very important for you, हाँ this is very important for you, सुनो ध्यान से, बहुत इंपॉर्टेंट है। रेड लाइन हटा देता हूं मैं। सो एक्सेल पे क्वांटिटी कैसे गिनना है? क्वांटिटी गिनना बहुत सिंपल है। आपका अकाउंट कितने रुपए का है पहले लिखो, एक लाख रुपए का है फॉर एग्जाम्पल, ठीक है। अब आप पंद्रह ट्रेड में कितना लॉस ले सकते हो? सो बेसिकली अगर आपको पंद्रह बार लॉस होता है तो आपको कितना हाईएस्ट लॉस होगा तो चलेगा। तो आप हाईएस्ट लॉस सोच रहे हो मेरे पास लाख रुपया है और मेरे को तीस एक हजार जाएगा तो चलेगा, ठीक है। सो थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड। अब thirty thousand divide by sixty, intraday है। अगर ये डेली चार्ट होता तो मैं आपको अलग फंडा बताता, डेली चार्ट होता तो मैं आपको अलग फंडा बताता, intraday है इसलिए ये रूल बता रहा हूं। सो, अगर आपका हाईएस्ट लॉस है तीस हजार, सो thirty thousand divide by sixty, per trade कितना रिस्क लोगे? पांच सौ रुपए पर ट्रेड, पांच सौ रुपए। आप कहते हो नहीं Siddharth मेरे लिए तीस हजार बहुत ज्यादा है, आई कांट अफोर्ड थर्टी थाउजेंड का लॉस, मुझे सिर्फ बीस हजार ही अफोर्ड करना है। सिक्सटी ट्रेड लॉस हो गए ना मेरे, तो मैं सिर्फ बीस हजार ही लॉस अफोर्ड करना चाहता हूं। तो बीस हजार यहां पे लिख दो। आपको पर ट्रेड रिस्क लेना है three hundred and thirty three rupees, ठीक है। अब आपको क्वांटिटी कैसे गिनना है देखो, entry, stop loss, rupee stop, ठीक है। तो आपका एंट्री है फॉर एग्जांपल सौ रुपए का, स्टॉप लॉस है नाइन्टी फाइव रुपीज का। So what you do is entry minus stop loss, पांच रुपया आ गया। नाउ व्हाट यू डू, आपका वो जो थ्री थर्टी थ्री आया था ना, थ्री थर्टी थ्री डिवाइड बाय पांच रुपया, this is your quantity. Sixty six quantity आपको बाय करना है बस, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल वो जो था ना पहला बंदा, फर्स्ट गाय, जिस, जिसने कितने का रिस्क उठाया था, जिसने रिस्क उठाया था तीस हजार का, थर्टी थाउजेंड का। सो थर्टी थाउजेंड में पांच सौ रुपए का था ना, तो यहाँ पे अब चेंज करना पड़ेगा फॉर्मूला, पांच सौ नहीं पहले इक्वल्स टू पांच सौ डिवाइडेड बाय पांच, सौ क्वांटिटी, ठीक है। कोई बोलता है सर ये तो अपन, आप टेंशन मत लो, पैसा वैसा है अपने पास, और आप एक काम करो यहाँ पे तीस नहीं पचास हजार लिख दो, लॉस हो गया वांदा नहीं, दूसरे बिजनेस से कमाया हूँ, लाख रुपया सिर्फ सीखने के लिए इन्वेस्ट किया हूँ मार्केट से, चलेगा पचास हजार। तो यहाँ पे पचास हजार कर दिया। अब कितना ट्रेड रिस्क लोगे पर ट्रेड, आपको रिस्क लेना है एट थर्टी थ्री रुपीज। तो अब फिर से मैंने यहाँ पे चेंज कर दिया, Eight thirty three rupees. So one sixty six quantity. Easy, doable, practical, executable. Yes, specially आपका इमोशंस बहुत मैनेज होगा इसमें। बहुत लोगों पैनिक हो जाते हैं ट्रेड करने के टाइम पे, इमोशंस ट्रिगर होते हैं। सो ये केस में आपका इमोशंस ट्रिगर नहीं होगा। यहाँ पे मैंने 60 ट्रेड लिए, याद रखना यहाँ पे डिवाइड बाय 60 किया था मैंने ये वाला, तो intraday कर रहे हो इसलिए 60 नंबर आपके लिए अच्छा है मैथमेटिकली, ठीक है। 60 नंबर पे कोई मेरा न्यूमरोलॉजी नहीं है। <laughs> सो, ये हो गया मेरा क्वांटिटी कैसे गिनना है। फिर से एक बार रिवीजन करवाता हूं मैं, जिनको समझ गया वो थोड़ा स्किप कर लो, जिनको नहीं समझा वो देखो। मेरे पास टोटल कितना रुपया है, लाख रुपया, 1 2 3 4 5, ठीक है। 60 ट्रेड्स, सॉरी 30 नहीं, 60 ट्रेड्स। मुझे हाईएस्ट कितना रिस्क मैं अफोर्ड कर सकता हूं, let's assume this time only twenty thousand. So चलो यहाँ पे लिखते हैं 20,000। अब क्या करेंगे हम, 20,000 डिवाइडेड बाय 60, तो this is my per trade risk, बराबर समझ में आ गया, ऑसम। इसके बाद में मैं लिखूंगा एंट्री, एंट्री, एंट्री मेरा था दो सौ रुपये का, थोड़ा नंबर चेंज करते हैं। फिर मेरा आएगा स्टॉप लॉस, मेरा स्टॉप लॉस था वन एटी एट रुपीज़ का। फिर मेरा आएगा rupee loss, rupee loss. Sir spelling गलत है, पता है मैं एग्जाम में नहीं बैठा हूँ, मार्क्स दो मार्क कम मिलेगा मेरे को, चलेगा। देखो यहाँ पे <laughs> यहाँ पे 200 माइनस वन एटी एट which is बारह रुपया। So now I will go for my quantity calculation, quantity quantity. So यहाँ पे मैं करूँगा my three thirty three rupees divided by बारह रुपया। सो मेरा आया सत्ताईस quantity. So I will buy twenty seven quantity, exact twenty. Sir thirty round figure कर लूं क्या? नो, एन ओ। सो इस तरीके से आपको सिस्टम फॉलो करना है क्वांटिटी का। And if India follows this much from the whole video, तो भी पूरे के पूरे भारत देश के ट्रेडर्स का भला हो सकता है फॉर श्योर। बिकॉज आप अपने फैमिली को प्रोटेक्ट कर रहे हो, फैमिली फर्स्ट। हम्म, घर पे मम्मी है, वाइफ है, बच्चे है, पिता है, उनके गोल्स है, हाँ, सो उनके लिए एक सेफ्टी नेट है। अब जब आप प्रॉफिट कमाओगे ना, धीरे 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 धीरे, तीन महीना, छः महीना, आठ महीना, फिर कॉन्फिडेंस आता है, फिर धीरे धीरे आप रिस्क बढ़ा सकते हो। But then until and unless you are not profitable for one year, this is the formula which everyone everyone should follow. फिर एक बार ये यही जो जूने हमारे स्टेप्स थे, निफ्टी फिफ्टी या निफ्टी टू हंड्रेड, रात को लाइक नौ साढ़े नौ अप्रॉक्स बोल रहा हूँ, आठ बजे बैठोगे तो भी चलेगा, दस ग्यारह बजे बैठोगे तो भी चलेगा, अंदाज से आपको मैं बता रहा हूँ। रात को नौ साढ़े नौ बजे एनालिसिस करो, सुबह के लिए कैसे स्टॉक्स ढूंढने हैं जो 44 मूविंग एवरेज पे खड़े हैं, नियर 44 मूविंग एवरेज खड़े हैं। मैं आपको राइट साइड पे मेरे, अ, टीम को कहूँगा कि आपके लिए कुछ इमेजेस डाल दे, intraday पे स्टॉक का नाम है और काफ़ी कुछ है, तो वो एक आपको पता चल जाएगा आपको कैसे स्टॉक्स ढूंढने हैं। You have to find stocks like this. I will give you 10 examples, okay. आपको ऐसे स्टॉक्स ढूंढने हैं। This is 1 2 3 4 5 6 7 8 9 and 10। So basically आपको यहाँ पे जो मैंने 10 एग्जाम्पल दिखाए, वैसे स्टॉक्स जो राइजिंग है और नियर खड़े हैं वैसे ढूंढने हैं। और नेक्स्ट डे क्या होना चाहिए, नेक्स्ट डे पहली दो कैंडल में एक बुलिश कैंडल बनना चाहिए। You buy above the high, stop loss below the low, one is to two target, और क्वांटिटी गिनना मैं आपको सिखा दिया हूँ। इस तरीके से आपको ट्रेड करना है।
ऑसम, फैंटास्टिक। सो आज तक 1 करोड़ से ज़्यादा लोग देख चुके हैं 44 moving average and I am so happy that आज भी आप उस 1 करोड़ के क्लब में शामिल हो चुके हो and I am so happy. Make sure कि आप इसको एग्जीक्यूट करना। अब नेक्स्ट पॉइंट की तरफ जाते हैं, which is basically a key secret I can say, that see trading के अंदर दो चीज़ें सबसे इंपॉर्टेंट है। वन इज अडेप्टेशन, जिसके बारे में मैंने आपको लूपिन का एग्जांपल दे करके बात करा, अडेप्ट करते रहना। एंड दूसरी चीज़ जो बहुत इंपॉर्टेंट है वो हो जाता है कंटिन्यूअस लर्निंग, ठीक है। So continuous learning, one from your own mistake and two from seeking mentors and learning from others. ठीक है, जब आप सीखोगे तो ही आप कर पाओगे। अगेन मैं ये बिल्कुल भी नहीं बोल रहा हूँ और मैं आपको लिंक भी नहीं देने वाला हूँ मेरे कोर्स का कि आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है मेरा कोर्स बाय कर लो ये वो। I am not going to do that. मैं आपको सिर्फ ये बोल रहा हूँ दैट सीखो, because if you learn you reduce your mistakes. अगर आप सीखोगे तो आप अपनी गलतियों को ख़त्म कर सकते हो। किल योर मिस्टेक्स, फिर से बोल रहा हूँ, kill your mistakes. Seek a mentor, learn about the market, learn about the mistake जो कॉमन रिटेल ट्रेडर्स करते हैं, सो दैट आप उन गलतियों को रिपीट ना करो, ठीक है। So make, make sure you seek a mentor and kill your mistakes so that आप अपने मार्केट की जर्नी में ग्रो हो पाओ, ट्रेड कर पाओ, पैसे बना पाओ। इसके अलावा यूट्यूब, हमारे यूट्यूब चैनल पे और भी बहुत सारे वीडियोस है, आप देख सकते हो। There is a playlist on whole technical analysis, आप वो देख सकते हो। अगर आपको स्ट्रैटेजी सीखनी है swing trading की, वो भी आपको मिल जाएंगे। intraday के अगर आपको वीडियोस देखने हैं वो भी, वो भी आपको मिल जाएंगे। स्कैल्पिंग पे कुछ वीडियोस हमने बनाए हैं, माइंडसेट पे कुछ वीडियोस आपको मिल जाएंगे।
And अगर आप यहाँ तक बैठे हो, I I I some way somehow I feel कि I know you यार, मैं आपको जानता हूँ, आप बिल्कुल मेरे जैसे हो। It takes something to watch such a long video, make notes, learn, attend. Respect, lot of respect to you. So I'm so happy that you are here till, and thank you, thank you for watching this video till here. Thank you for uh, helping India to grow, because see, individual India को ही इंडिविजुअल ही इंडिया को आगे बढ़ा सकता है। जब मैं बढ़ूंगा, मेरा पर कैपिटल इनकम बढ़ेगा, मेरा इनकम बढ़ेगा, मेरा पर कैपिटल इनकम बढ़ेगा। इस तरीके से हर एक इंडिविजुअल का जब पर कैपिटल इनकम बढ़ेगा तभी देश बड़ा होगा, तभी देश ग्रो होगा। एंड ये जो लर्निंग लर्निंग की, सीखने की चाह है जो आपकी, जो आपको अभी तक वीडियो में बैठा करके रखी है, वो बहुत बड़ी बात है, वो बहुत बड़ी बात है। सो इसलिए बोल रहा हूँ thank you watching this video till here, and you may make a lot of money in stock market with strategy, risk management, mindset, psychology, everything. I'm so grateful. Baki, I'll meet you in the next video, next Friday, 9 p.m. Till that time, be disciplined, because discipline is one of the most important thing to make money in stock market.